हेलो बच्चों, नमस्कार। मैं अमित प्रजापति आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं फिजिक्स वाला के इस खूबसूरत से मंच पर। तो आपको आवाज आवाज सब आ रही है, सारी चीजें क्लियर हैं, चकाचक एकदम। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज अपन पढ़ने वाले हैं बच्चा घूर्णन गति। इसे अंग्रेजों की भाषा में हम कहते हैं रोटेशनल मोशन। तो सबसे पहले हम आज का लक्ष्य देखेंगे। तो अपन चर्चा करेंगे आज जड़त्व आघूर्ण के बारे में, फिर हम चर्चा करेंगे बल आघूर्ण का, फिर चर्चा करेंगे कोणीय संवेग का, और अपन फिर खेलेंगे उसके बाद बेलनीय गति। लेकिन इन सब चीजों को शुरू करने से पहले मैं आपको रेखीय गति और घूर्णीय गति के जो राशियां होती हैं उनमें संबंध बता देता हूं। तो देखो, अपन ने रेखीय गति पढ़ी थी, रेखीय गति अपन पढ़ चुके हैं, रेखीय गति। अब अपन पढ़ने वाले हैं घूर्णीय गति, रोटेशनल मोशन। ठीक है बच्चों, तो देखो सबसे पहली चीज कि यहां पर अपन क्या कहते थे, रेखीय विस्थापन, रेखीय गति में अपन विस्थापन कहते थे एस। क्या कहते थे बच्चा? विस्थापन एस। और यहां पर अपन कहेंगे विस्थापन को कोणीय विस्थापन। क्या कहेंगे बच्चा? कोणीय विस्थापन। और इनमें संबंध क्या होता है वो भी मैं लिखते चलूंगा। तो देखो, आप कोण बराबर जानते हैं चाप बटे त्रिज्या होती है। मैं थोड़ा और ऊपर लिखता हूं, कोण बराबर चाप बटे त्रिज्या, ये सभी जानते हैं। तो यहां पर हम थीटा बराबर चाप रेखीय लंबाई हुई तो एस अपॉन आर लिख देंगे। तो यहां से आपको एस का मान कितना मिल जाएगा, एस बराबर आर थीटा, एस बराबर आर थीटा। तो ए एस तो हुआ बच्चा रेखीय विस्थापन, थीटा क्या है कोणीय विस्थापन, और इनमें संबंध क्या है, इनमें संबंध होता है आपस में एस बराबर, एस बराबर आर थीटा। आर क्या है बच्चा त्रिज्या है, थीटा कोणीय विस्थापन है, और एस को अपन क्या कहते हैं बच्चा रेखीय विस्थापन। ठीक है, अब इसके बाद अपन ने चर्चा की थी कोणीय रेखीय वेग की। तो रेखीय वेग अपन भी कहते हैं, और यहां पर अपन क्या कहते हैं इसको कोणीय वेग, इसको ओमेगा से प्रदर्शित करते हैं। किससे प्रदर्शित करते हैं बच्चा? ओमेगा से। और इसी प्रकार से आपको रिलेशन यहां पर मिल जाएगा v बराबर आर ओमेगा, v बराबर आर ओमेगा. ठीक है, फिर हम रेखीय गति में प्रारंभिक कोणीय वेग कहते थे u, और यहां पर अपन प्रारंभिक कोणीय वेग, रेखीय गति में प्रारंभिक वेग बोलते थे। रेखीय गति में क्या कहते थे? प्रारंभिक वेग u, और यहां पर अपन कहेंगे प्रारंभिक कोणीय वेग ओमेगा नॉट, ओमेगा जीरो। और हम संबंध लिख देते हैं कि u बराबर क्या हो जाएगा r into omega naught, r into omega naught. फिर अपन ने यहां पर त्वरण पढ़ा था, रेखीय त्वरण। अब रेखीय त्वरण होता था रेखीय गति में, तो जल्दी से बताओ बच्चा कोणीय गति बोले तो घूर्णन गति में त्वरण को क्या कहेंगे? तो आप कहेंगे सर जी कोणीय त्वरण। घूर्णन गति में त्वरण, त्वरण को हम कहेंगे कोणीय त्वरण, और इसको हम अल्फा से प्रदर्शित करते हैं। और संबंध क्या हो गया ए और अल्फा में, ए बराबर आर अल्फा, ए बराबर क्या कहेंगे अपन, आर अल्फा हुआ। ठीक है, और उसके बाद जैसे यहाँ पर अपन कहते थे बच्चा द्रव्यमान, क्या कहते थे? द्रव्यमान, रेखीय गति के लिए। आप एक तरीके से समझ लो कि कोणीय गति का जो द्रव्यमान होता है, इनर्शिया होता है, इसको अपन कहते हैं मोमेंट ऑफ़ इनर्शिया, बोले तो जड़त्व आघूर्ण, जड़त्व आघूर्ण। तो यहाँ पर रेखीय गति में इनर्शिया होता था एम, यहाँ पर होता है मोमेंट ऑफ़ इनर्शिया, और इसको अपन प्रदर्शित करेंगे आई से, ठीक है। और यहाँ पर जो काम बल करता था, कौन सी वाली गति में? रेखीय गति में, तो बल का काम यहाँ कौन किया करेगा बच्चा? बल आघूर्ण किया करेगा, टॉर्क। हमें इनकी भी चर्चा करनी है, ठीक है। तो इसको अपन क्या कहते हैं? जड़त्व आघूर्ण, जड़त्व आघूर्ण, और इसको अपन क्या कहते हैं? बल आघूर्ण, बल आघूर्ण बच्चा, बल आघूर्ण, ठीक है। तो इनकी चर्चा तो हमें डिटेल में करनी है। आज के लक्ष्य में ही हमने देखा है कि हमें जड़त्व आघूर्ण पढ़ना है और बल आघूर्ण पढ़ना है, लेकिन अभी शुरुआत में आपको फील आ जाए इसलिए मैं रेखीय गति और कोणीय गति में संबंध लिख रहा हूँ बच्चा सिर्फ। अब देखो रेखीय गति में F बराबर अपन क्या लिखते थे बच्चा? M इंटू ए, बल बराबर क्या होता था? द्रव्यमान गुणा त्वरण। तो बताओ यहाँ पर क्या हो जाएगा कोणीय गति में? तो बल का काम कौन करता है? बल आघूर्ण, और द्रव्यमान की जगह क्या आ जाएगा? आई आ जाएगा, जड़त्व आघूर्ण। क्योंकि देखो देखो अभी हमने लिखा है कि यहाँ पर रेखीय गति में जो काम m करता है कोणीय गति में, या हम कहें घूर्णीय गति में, वही काम कौन करेगा? जड़त्व आघूर्ण करेगा। समझ गए? तो m को रिप्लेस कर दो किससे? I को, और a को अपन किससे रिप्लेस कर देंगे? अल्फा से। तो टॉ बराबर क्या हो गया? I into अल्फा। टॉ बराबर क्या हो गया? I into अल्फा। तो ये रेखीय गति के गतिकी का समीकरण होता था, बहुत महत्वपूर्ण समीकरण होता था। तो रेखीय गति में जितना महत्वपूर्ण यो वाला समीकरण होता था F equal to M A, कोणीय गति में, घूर्णन गति में उतना ही महत्वपूर्ण समीकरण टॉर्क बराबर आई अल्फा होगा। बरोबर बच्चों? अब देखो किसी भी चीज का सूत्र निकाल सकते हैं आप। जैसे यहाँ पर अपन कहते थे संवेग P बराबर m इंटू we, तो यहाँ पर कोणीय संवेग कहेंगे जिसको L से प्रदर्शित कर रहे हैं। ए P रेखीय संवेग है, L कोणीय संवेग है, तो कोणीय संवेग का मान कितना हो जाएगा? I इंटू ओमेगा। अरे बोलो m का काम कौन करता है? I, और V का काम कौन करता है? ओमेगा। ठीक है, यहाँ पर अपन काइनेटिक एनर्जी लिखते थे, लिखते थे रेखीय गति में हाफ एम वी स्क्वायर. यहाँ पर रोटेशनल में काइनेटिक एनर्जी कितना हो जाएगा? रोटेशनल में काइनेटिक एनर्जी हो जाएगा हाफ एम की जगह आ जाएगा आई, वी की जगह क्या आ जाएगा? ओमेगा स्क्वायर, ओमेगा स्क्वायर। ठीक है, यहाँ पर अपन कहते थे आवेग बराबर, आवेग बराबर क्या होता था? तो आवेग बराबर हम कहते थे बल गुणा समय अंतराल, समय अंतराल, और इसको ही अपन क्या कह देते थे? रेखीय संवेग में परिवर्तन। याद है आवेग संवेग का प्रमेय। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा बच्चा? यहाँ पर आवेग की जगह आप क्या कहेंगे? कोणीय आवेग, कोणीय आवेग। तो कोणीय आवेग बराबर क्या हो जाएगा? देखो, यहाँ क्या है? एफ़ है तो इधर एफ़ की जगह क्या आ जाएगा? टॉ और ये डेल्टा टी। समय अंतराल तो वही रहेगा, डेल्टा टी। और ए किसके बराबर हो गया? ए बराबर हो गया कोणीय संवेग में परिवर्तन के। यहाँ पर आवेग रेखीय संवेग में परिवर्तन के बराबर होता था और यहाँ पर कौन सा आवेग है? कोणीय आवेग, वो कोणीय संवेग में परिवर्तन के बराबर हो जाएगा बच्चों, ठीक है। तो अगर आपको रेखीय गति की राशियाँ याद है, रेखीय गति की राशियाँ आपको पता है, तो आप कोणीय गति की राशियाँ भी फटाफट ज्ञात कर सकते हैं। बस आपको ये सारी चीजें पता होना चाहिए कि रेखीय गति की ये राशियाँ हैं तो इनसे संबंधित घूर्णन गति में राशियाँ क्या-क्या होती हैं। इसके अलावा अपन ने कुछ और चीजें पढ़ी थी, जैसे अपन कहते थे ना, यहाँ पर P square is equal to two M K, P क्या होता था? संवेग का वर्ग बराबर टू द्रव्यमान गुणा गतिज ऊर्जा, के कह दो या के ई कह दो गतिज ऊर्जा। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? P की जगह क्या आ जाएगा बरखुरदार? P की जगह आ जाएगा L। ये रेखीय संवेग तो इधर कोणीय संवेग का वर्ग बराबर टू एम की जगह क्या आ जाएगा बच्चा? आई, और ये गतिज ऊर्जा कौन सी? घूर्णन वाली गतिज ऊर्जा आ जाएगी। तो जो संबंध संबंध अपन ने रेखीय गति में पढ़े हैं वही संबंध बन जाते हैं किसमें? घूर्णन गति के लिए। बस आपको ध्यान देना है कि घूर्णन गति की राशियाँ रेखीय गति के सापेक्ष क्या हो जाएँगी या किसी भी रेखीय गति की राशि के लिए उससे संबंधित घूर्णन गति की राशि क्या होती है। जैसे रेखीय गति में त्वरण ए होता है, यहाँ त्वरण अल्फा हो गया, कोणीय त्वरण, वहाँ बल, यहाँ बल आघूर्ण, वहाँ द्रव्यमान, यहाँ मोमेंट ऑफ इनर्शिया जड़त्व आघूर्ण, वहाँ एम होता है, यहाँ आई होता है बच्चों, ठीक है। अब देखो इसमें से हमें ये आई क्या होता है, टॉर्क क्या होता है, इनके बारे में तो पता ही नहीं है। तो हमें देखो यहाँ पर कौन कौन सी नई चीजें सुनने को मिली हैं। तो यहाँ पर हमें नई चीज सुनने को मिली है। एक तो पहले जड़त्व आघूर्ण आई, तो हम पता करेंगे होता क्या है, जड़त्व आघूर्ण खेलना है। फिर अपन बात करेंगे कि टॉर्क होता क्या है। जैसे बल तो अपन ने सीख लिया था, जो काम उधर बल करता है वही काम यहाँ क्या करता है, कौन करता है, बल आघूर्ण करता है। तो बल आघूर्ण क्या होता है ये हमें पढ़ना होगा, जड़त्व आघूर्ण क्या होता है हम कैसे ज्ञात करते हैं ये भी हमें पढ़ना होगा, साथ साथ कोणीय संवेग क्या होता है ये भी हमें पढ़ना होगा, बरोबर बच्चों। तो चलिए एक एक करके इन सब चीजों को अपन पढ़ते हैं। लेकिन इनको पढ़ने से पहले अपन कोणीय गति के समीकरण की चर्चा कर लेते हैं। कोणीय गतिकी के समीकरण, गतिकी के समीकरण, समीकरण, समीकरण।
अच्छा देखो, रेखीय गति के समीकरण अपन जानते थे, अब अपन क्या, अब, अब अपन को क्या लिखना है, कोणीय गति के समीकरण। तो देखो रेखीय गति के समीकरण क्या होते थे, गति के समीकरण, गति के समीकरण अपन कब लगाते हैं, जब ए नियत हो, त्वरण कैसा हो बच्चा, नियत हो। और यहाँ कोणीय गति के लिए अपन क्या कहेंगे, कोणीय गति में त्वरण की जगह क्या आ जाएगा, अल्फा, कोणीय त्वरण। तो यहाँ पर अपन कहेंगे कोणीय त्वरण अल्फा भी नियत होना चाहिए। ठीक है बच्चों, तो पहला समीकरण क्या होता था, v बराबर u plus A T, v बराबर u plus A T होता था। अब यहाँ पर बताओ कोणीय गति में क्या हो जाएगा ये समीकरण, तो v क्या होता था, रेखीय वेग, अंतिम रेखीय वेग, तो यहाँ पर क्या हो गया, अंतिम कोणीय वेग बराबर प्रारंभिक कोणीय वेग a की जगह अल्फा आएगा इंटू टी, इंटू टी, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। दूसरा समीकरण क्या होता था बच्चा अपना, s बराबर u t plus half A T square होता था, s बराबर u t plus half A T square होता था। तो यहाँ पर आपको समीकरण क्या मिलेगा, s की जगह क्या आ जाएगा, s वहां विस्थापन होता था, यहाँ क्या हो जाएगा, कोणीय विस्थापन। तो s बराबर omega naught into T plus half alpha into T square हो जाएगा बच्चों। और उसके बाद यहाँ पर अपन लिखते थे v square is equal to U square plus two A S, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, v square की जगह omega square is equal to omega naught square plus two alpha theta, two alpha theta. तो ये रेखीय गति के समीकरण हुआ करते थे, यहाँ पर उन्हीं की सहायता से अपन ने कोणीय गति के या हम कहें घूर्णन गति के समीकरण भी लिख लिए। किसके, गति के समीकरण तीनों, बरोबर बच्चों, ठीक है। तो चलिए अब अपन चलते हैं अपनी राशियों पर। तो सबसे पहले अपन चर्चा करेंगे किसके, जड़त्व आघूर्ण की। किसकी चर्चा करेंगे बच्चा, जड़त्व आघूर्ण की। तो अपन क्या कहते हैं, किसी दृढ़ वस्तु का जड़त्व आघूर्ण निम्न प्रकार परिभाषित किया जा सकता है। जड़त्व आघूर्ण को अपन निम्न प्रकार परिभाषित करते हैं। देखो सबसे पहले तो अपन बात कर लेते हैं दृढ़ वस्तु की जगह, चलो द, कोई भी दृढ़ वस्तु है तो उसका जड़त्व आघूर्ण अपन ऐसे लिख सकते हैं, आई बराबर, आई बराबर sigma delta M into R square, into R square. और इसको अपन ऐसे भी लिख सकते हैं, आई बराबर सिग्मा की जगह अगर हम इंटीग्रेशन में लिखें तो integral dm into R square, dm into R square. अब इसको समझिए, समझिए पहले कि होता क्या है। देखो अपन जड़त्व आघूर्ण को निम्न प्रकार परिभाषित करते हैं कि जड़त्व आघूर्ण आई बराबर द्रव्यमान, द्रव्यमान गुणा, गुणा द्रव्यमान की अक्ष से, अक्ष से, अक्ष कौन सा, घूर्णन अक्ष। बच्चा कोई भी वस्तु घूर्णन गति करेगी तो किसी ना किसी अक्ष के परितः करेगी। किसके परितः करेगी, किसी ना किसी अक्ष के परितः। जैसे आप ऊपर देखो पंखा, पंखा, पंखा घूर्णन गति करता है, घूर्णन गति करता है, तो पंखे की जो बीच वाली रॉड होती है वो किसका काम करती है, अक्ष की। तो पंखा अपनी बीच वाली रॉड के सापेक्ष घूर्णन गति करता है, जिसे अपन क्या कहेंगे, घूर्णन अक्ष। तो अपन कहेंगे यहाँ पर आई को अपन ऐसे परिभाषित करते हैं, आई बराबर द्रव्यमान गुणा द्रव्यमान की अक्ष से, कौन सी अक्ष से? घूर्णन अक्ष से लंबवत दूरी का वर्ग, लंबवत लंबवत दूरी का वर्ग, लंबवत दूरी का वर्ग। अब मान लीजिए जैसे हमारे पास कोई द्रव्यमान है m, कोई द्रव्यमान है, बिंदु द्रव्यमान है m, m क्या है बच्चा? बिंदु द्रव्यमान, बिंदु द्रव्यमान, पॉइंट मास, पॉइंट मास, ठीक है। और हमने कहा ये इसकी अक्ष है, इस अक्ष के पड़ता ये द्रव्यमान घूर्णन गति कर रहा है। तो हमें क्या देखना है, द्रव्यमान तो हमें पता चल ही गया। अब अक्ष से इस द्रव्यमान की हमें न्यूनतम दूरी भी देखनी पड़ेगी, लंबवत दूरी भी देखनी पड़ेगी, तो वो कितनी है, मान लीजिए आर, कितनी है आर। तो देखो जड़त्व आघूर्ण आई अपन इस द्रव्यमान का कैसे लिखेंगे, आई बराबर, आई बराबर हम लिखेंगे द्रव्यमान कितना है एम और द्रव्यमान की अक्ष से लंबवत दूरी कितनी है आर, तो आर का वर्ग। समझ गया बच्चा, द्रव्यमान गुणा द्रव्यमान की अक्ष से लंबवत दूरी का वर्ग। द्रव्यमान कितना है जल्दी बोलो एम, और द्रव्यमान की अक्ष से लंबवत दूरी कितनी है आर, तो आई बराबर हो गया इसके लिए m into R square, m into R square बच्चा। अब देखो यदि एक से अधिक द्रव्यमान हो, यदि एक से अधिक बिंदु द्रव्यमान हो, बिंदु द्रव्यमान हो, तो अपन क्या करेंगे, जैसे मान लीजिए हमारी अक्ष है, कहीं पर हम अक्ष बना देते हैं फटाफट से, ये क्या है हमारा अक्ष, और अक्ष से R1 दूरी पर एक द्रव्यमान है बच्चा, बिंदु द्रव्यमान m1, एक द्रव्यमान इधर है m2 R2 दूरी पर, एक द्रव्यमान इधर है कितना m3, कितना दूरी पर R3 दूरी पर, और चौथा द्रव्यमान यहां पर ही रखा हुआ है, चौथा द्रव्यमान m4 है वो यहां पर ही रखा हुआ है बच्चा, चार द्रव्यमान हो गए, ठीक है, चार द्रव्यमान है। अब हमें इस निकाय का जड़त्व आघूर्ण ज्ञात करना है, तो देखो सिंपल सी बात, आप क्या करेंगे, आई बराबर लिखेंगे, आई बराबर एक एक करके सभी द्रव्यमानों का जड़त्व आघूर्ण लिख लो। तो ये द्रव्यमान कितना है m1 अक्ष से दूरी r1, तो m1 इंटू आर वन का वर्ग प्लस दूसरा द्रव्यमान देखो, तो दूसरा द्रव्यमान है m2 अक्ष से कितनी दूरी पर है r2, तो इसको अपन लिखेंगे m2 इंटू आर टू का वर्ग। तीसरा द्रव्यमान कितना है m3 है, तो द्रव्यमान m3 हो गई, अक्ष से दूरी कितनी r3 इसका वर्ग। और चौथा द्रव्यमान कितना है m4, तो अपन क्या लिखेंगे m4, और अक्ष से दूरी कितनी है जीरो, ये अक्ष पर ही है तो अक्ष से दूरी कितना हुआ जीरो, तो इंटू जीरो का वर्ग। तो इस प्रकार से अपन ने यहाँ पर i बराबर लिखा तो वो कितना हो गया m1 r1 का वर्ग प्लस m2 r2 का वर्ग प्लस m3 r3 का वर्ग। और i बराबर यहां पर अपन लिख सकते हैं sigma sigma m i into R I का वर्ग।
Sigma M I into R I का वर्ग, मतलब आपको सिग्मा एम और आर के वर्ग, आर का वर्ग करके उनको जोड़ते चलना है, ठीक है। अभी अपन बात कर रहे हैं किसके, बिंदु द्रव्यमान के निकाय का, बिंदु द्रव्यमान के निकाय का, ठीक है। चलिए अब मान लीजिए हमारे पास कोई बिंदु द्रव्यमान नहीं है, ठीक है, अपने पास एक विस्तृत वस्तु है, एक्सटेंडेड बॉडी है, ठीक है, तो हम कहें विस्तृत वस्तु का, विस्तृत, विस्तृत, विस्तार, विस्तृत, कैसे लिखेंगे विस्तृत, एक्सटेंडेड, एक्सटेंडेड बोले तो विस्तृत हो गया बच्चा, विस्तृत वस्तु का जड़त्व आघूर्ण, जड़त्व आघूर्ण। विस्तृत वस्तु का उदाहरण जैसे मैंने द्रव्यमान केंद्र में भी बताया था कि एक्सटेंडेड ऑब्जेक्ट क्या होती है, जो फैली हुई हो, है ना, बिंदु वस्तुएं नहीं है, जैसे खुद इंसान, गाय, भैंस, काऊ, कुत्ता, पंखा, रॉड, गोला, डिस्क, ये सारी विस्तृत वस्तुएं हैं। तो अब अपन इनका जड़त्व आघूर्ण लिखने जा रहे हैं। तो मान लीजिए हमारी कोई विस्तृत वस्तु इस प्रकार से है बच्चा, अमीबा जैसा बना दिया, ठीक है, और ये रही अपनी अक्ष, ये क्या है बच्चा, अक्ष है। अब हमें क्या करना है, इस वस्तु का जड़त्व आघूर्ण निकालना है। इस वस्तु का क्या करना है, जड़त्व आघूर्ण निकालना है। तो जड़त्व आघूर्ण के लिए हमें क्या चाहिए होता है, वस्तु का द्रव्यमान। तो वस्तु का द्रव्यमान कितना है, एम। वस्तु का द्रव्यमान कितना है बच्चा, एम। तो हम आई बराबर लिखें तो आई बराबर कितना हो गया, द्रव्यमान कितना हो गया, एम। अब बताओ द्रव्यमान की अक्ष से दूरी कितनी है। तो आप कहेंगे सर जी द्रव्यमान की अक्ष से हम दूरी देखेंगे तो द्रव्यमान एक जगह थोड़ी ना है, वो तो हर जगह फैला हुआ है। देखो द्रव्यमान यहां पर भी है, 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 यहां भी है, यहां भी है, यहां भी है, और द्रव्यमान अक्ष पर ही है। तो अभी द्रव्यमान की अक्ष से दूरी फिक्स नहीं है, नियत नहीं है। तो ऐसे केसेस में अपन क्या करते हैं, ऐसे केसेस में अपन क्या करते हैं, इस तरीके से नहीं लिखते हैं, इस तरीके से नहीं लिखते हैं। तो हम क्या करेंगे बच्चा, यहां पर एक छोटा सा टुकड़ा काटेंगे, छोटा सा यहां पर अपन ने टुकड़ा काट लिया डेल्टा एम मास का, ठीक है। अब एक छोटा सा टुकड़ा है डेल्टा एम मास का, तो इसको अपन क्या मान सकते हैं, एक बिंदु द्रव्यमान मान सकते हैं। ये छोटा टुकड़ा है, छोटा टुकड़ा, तो इसको अपन क्या मान सकते हैं बच्चा, एक बिंदु द्रव्यमान मान सकते हैं, ठीक है। और अगर ये बिंदु द्रव्यमान है बच्चा और इसकी अक्ष से दूरी मान लीजिए कितनी है आर, तो इस छोटे से टुकड़े का जड़त्व आघूर्ण जो कि छोटा सा होगा डेल्टा आई, इसको अपन लिख सकते हैं delta M into R square, into R square. अब हमें अगर कुल जड़त्व आघूर्ण ज्ञात करना है तो ऐसे ही बहुत सारे छोटे छोटे टुकड़े काट के, ऐसे ही बहुत सारे छोटे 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 टुकड़े काट के आप सभी को जोड़ देंगे। देखो अपन क्या करते थे, जब बिंदु द्रव्यमान है तो सभी के जड़त्व आघूर्ण क्या होते थे बच्चा? जुड़ जाते थे। हर एक बिंदु द्रव्यमान का जड़त्व आघूर्ण अपन अलग अलग लिखते थे और उनको जोड़ देते थे। यहाँ पर अपन क्या करेंगे, छोटा टुकड़ा नहीं, एक्सटेंडेड वस्तु है, तो इसके अपन बहुत सारे छोटे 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 नन्हे मुन्ने टुकड़े करेंगे और सभी का जड़त्व आघूर्ण लिख के उनको जोड़ देंगे। तो जोड़ने का काम अपन किससे करते हैं? सिग्मा से। तो sigma delta I is equal to sigma delta M into R square हो गया, और सिग्मा डेल्टा आई क्या हो जाएगा? कुल जड़त्व आघूर्ण, और इसको अपन क्या लिख सकते हैं? Sigma delta M into R square, into R square. जो अपन ने परिभाषा लिखी थी वो कहां से आई, समझ में आ गई होगी बच्चा बात, जो हमने पहले पन्ने पे लिखा है। कहां पर लिखा? पहले पन्ने पर। और इसको बच्चा अपन समाकलन के रूप में भी लिखते हैं। किसके रूप में? समाकलन के रूप में। देखो समाकलन के रूप में कैसे लिखा जाएगा, तो हमारे पास वही वस्तु है, एक एक्सटेंडेड ऑब्जेक्ट कुछ ऐसी, ठीक है बच्चों। ये अपन ने अक्ष बना ली, क्या बना ली है? अक्ष। अब अपन यहां पर क्या करते हैं, एक छोटा सा टुकड़ा काटते हैं, छोटा सा टुकड़ा काटते हैं। इसका द्रव्यमान कितना है बच्चा? डीएम है, और अक्ष दूरी कितनी है? आर है। अक्ष दूरी कितनी है? आर है। तो इस छोटे से द्रव्यमान का जड़त्व आघूर्ण छोटा सा ही होगा, तो छोटे से द्रव्यमान का छोटा सा जड़त्व आघूर्ण बरखुरदार डीआई बराबर अपन क्या लिखेंगे, तो बताओ द्रव्यमान कितना है, तो आप कहेंगे डीएम इंटू दूरी कितनी अक्ष से आर, तो डीएम इंटू are का स्क्वायर। अब अपन क्या करेंगे, इसको इंटीग्रेट करेंगे, तो इसको इंटीग्रेशन करेंगे तो ये इंटीग्रेशन हो गया और ये इंटीग्रेशन हो गया। तो अब देखो इंटीग्रेशन डिफरेंशिएशन को खा गया, तो इधर क्या बचा, I is equal to integral dm into R square. हमने इंटीग्रेट क्यों किया, मैथमेटिक्स से समझ लो। यहां हमारे पास डी आई था, हमें आई चाहिए, डी आई है आई चाहिए, तो हम इंटीग्रेशन करेंगे तो इंटीग्रेशन डिफरेंशिएशन को खा गया, क्या बचा आई, क्या बचा आई। ये अपन वैसे ही कह सकते हैं कि देखो ये जो डी आई था बराबर D M into R square, ये एक छोटे से टुकड़े का जड़त्व आघूर्ण था, एक छोटे से टुकड़े का जड़त्व आघूर्ण था। अगर हमें कुल जड़त्व आघूर्ण ज्ञात करना है, कुल जड़त्व आघूर्ण ज्ञात करना है तो क्या करोगे, क्या करोगे बच्चा, ऐसे बहुत सारे छोटे छोटे टुकड़े आप काटोगे, बहुत सारे छोटे छोटे टुकड़े आप काटोगे और उन सबको जोड़ दोगे। जोड़ने का काम कौन करता है, तुम क्या जैसे सिग्मा जोड़ने का काम करता है ना, ऐसे ही इंटीग्रेशन भी जोड़ने का ही काम करता है। किसको, सतत फलनों को, बरोबर। तो यहां द्रव्यमान लगातार विस्तृत है, सतत रूप से विस्तृत है, तो अपन ने क्या किया, जोड़ने के लिए इंटीग्रेशन कर दिया। तो यहां से आपको आई का मान बच्चा यो मिल गया, ठीक है। तो याद क्या रखोगे, सिंपल सी चीज है, आई बराबर एक तो आप ए वाला सूत्र, आई बराबर sigma M I into R I का स्क्वायर, और आई बराबर सिग्मा के साथ इंटीग्रेशन भी लगा लो, integration D M into R square, ठीक है। इस तरीके से आप जड़त्व आघूर्ण बच्चा लिख लिया करोगे। अपन आगे बढ़ते हैं।
अब आगे बढ़ते हुए यहाँ पर अपन एक एग्जांपल ले लेते हैं, किसका एग्जांपल ले लेते हैं, जड़त्व आघूर्ण ऑफ अ रॉड, रॉड। फिर अपन और चीजों पे चलते हैं, इसका एप्लीकेशन देख लेते हैं। एक, एक समान, एक समरूप लिख लो, एक समरूप क्षण का जड़त्व आघूर्ण, जड़त्व आघूर्ण। तो देखो एक दो एक्सटेंडेड वस्तुओं का, विस्तारित वस्तुओं का जड़त्व आघूर्ण मैं आपको ज्ञात करके बता देता हूं, ज्ञात करके बता देता हूं। फिर बची हुई वस्तुओं के लिए मैं आपको डायरेक्ट रिजल्ट बताऊंगा और आपको रिजल्ट ही याद रखना है, रिजल्ट ही याद रखना है। अगर सभी वस्तुओं का जड़त्व आघूर्ण अगर अपन प्रूफ करने बैठे ना तो छह घंटे लग जाएंगे, इतनी सारी वस्तुएं होती हैं, तो हमें जरूरत भी नहीं पड़ती, जरूरत होती तो बताते। हम एक दो एग्जाम्पल बता रहे हैं, वो किस हिसाब से बता रहे हैं, ताकि आपको पता चल जाए कि जड़त्व आघूर्ण की जो परिभाषा अपन ने पढ़ी है वो अप्लाई कैसे की जाती है, उसको अपन उपयोग किस प्रकार से करते हैं, उसका अनुप्रयोग कैसे किया जाता है, ठीक है। एप्लीकेशंस अपन सीख लेते हैं, ठीक है। एक क्वेश्चन, एक क्वेश्चन यहाँ पर उठाते हैं अपन रॉड वाला, उसमें बिल्कुल क्लियर हो जाएगी आपको। जैसे अपन ने चर्चा की थी किसकी, द्रव्यमान केंद्र में चर्चा की थी कि द्रव्यमान केंद्र अपन कैसे निकालेंगे, बिल्कुल वैसा ही कहानी है। देखो द्रव्यमान केंद्र में अपन एक्स सी एम कैसे निकालते थे, X C M is equal to integral D M into X, और यहां पर हम कहें जड़त्व आघूर्ण आई बराबर कितना हो गया, इंटीग्रल डी एम और इंटू एक्स का वर्ग, आर लिखोगे तो आर का वर्ग, एक्स लिखोगे तो एक्स का वर्ग। तो बिल्कुल सिमिलर कैलकुलेशन है। इस तरीके से अपन निकालते थे बरखुरदार द्रव्यमान केंद्र, द्रव्यमान केंद्र। अच्छा यहां इंटीग्रल डीएम और कर देते थे, इंटीग्रल डीएम, कुल द्रव्यमान से भाग भी तो देते थे भाई, इंटीग्रल डीएम करते थे। यहां वो भी नहीं करना है, यहां पर सिर्फ कितना integral DM into X square, इतनी ही चीज करनी है, ठीक है बच्चों। ऐसे तो देखिए यहां पर अपन ने एक छड़ ली है, ठीक है, और छड़ की अपन अक्ष बना देते हैं, ये छड़ की अक्ष है, इस अक्ष के पड़ता अपन को इस छड़ का जड़त्व आघूर्ण ज्ञात करने का है भाई। तो देखो अपन क्या करेंगे, ये विस्तृत वस्तु है तो अपन बच्चा एक छोटा सा टुकड़ा काटेंगे, तो यहां से x दूरी पर अपन ने एक छोटा सा टुकड़ा काटा है जिसकी लंबाई कितनी है dx, इसकी लंबाई कितनी है बच्चा dx। यहां पर x बराबर कितना है जीरो और यहां पर x बराबर कितना हो जाएगा l। इसका मतलब ये हुआ जो छड़ की लंबाई है वो किसके बराबर हो गई बच्चा, l के बराबर, l के बराबर। अब हमें dm निकालना है, तो dm अपन ने वहां भी निकाला था, किसमें, किसमें निकाला था, द्रव्यमान केंद्र में। dm क्या है, dm होगा बच्चा, dm is equal to, dm होगा dx का ही लंबाई का द्रव्यमान, dx, अरे भाई अच्छे से लिखो हमें, dm होगा dx इकाई लंबाई का द्रव्यमान। डीएम क्या होगा बच्चा? डीएक्स इकाई लंबाई का द्रव्यमान होगा। तो देखो इसको अपन कैसे निकालेंगे। अब देखो एल इकाई लंबाई का द्रव्यमान कितना है? एम, तो एक इकाई लंबाई का द्रव्यमान कितना हो गया? एम अपॉन एल। तो दो इकाई लंबाई का द्रव्यमान दो एम अपॉन एल, पांच इकाई लंबाई का द्रव्यमान पांच अपॉन एल। तो डीएक्स इकाई लंबाई का द्रव्यमान कितना हो गया? Dx into M upon L, M upon L. समझे कि नहीं समझे बच्चा? समझ गए। अब बस हमें आई निकालना है, डीएम मिल ही गया तो आई बराबर क्या होता है? Integral dm into R square कह लो या एक्स स्क्वायर कह लो, जहां पर आर या एक्स क्या होता है बच्चा? इस छोटे से टुकड़ा, देखो बेटा ये दिखाई दे इसलिए इतना बड़ा टुकड़ा आपको दिख रहा है, काटा हुआ है मैंने, वास्तव में टुकड़ा बहुत छोटा सा, बहुत छोटा सा, डीएक्स का मान लगभग जीरो के बराबर होता है, बहुत छोटा होता है। तो इस छोटे से टुकड़े की अक्ष से दूरी कितनी है? डीएक्स है, कितनी है? डीएक्स। तो वही हो गया dm in dm into x का वर्ग, डीएम इंटू एक्स का वर्ग। अब डीएम का मान हमारे पास है, चलिए अपन इसको इंटीग्रेट करेंगे और लिमिट पुट करेंगे जीरो से लेके एल तक, जीरो से लेके एल तक। तो I is equal to कितना हो गया बच्चा? इंटीग्रल डीएम का मान कितना है? M upon L into dx, ये तो डीएम का मान है, into x square, limit zero से लेके एल तक। तो आई बराबर कितना आ गया? एम अपॉन एल बाहर आ जाएगा बरखुरदार यहां से, और ये एक्स स्क्वायर डी एक्स बचा जीरो से एल। तो आई बराबर कितना आ गया? एम अपॉन एल, इसका इंटीग्रेशन कितना हो जाएगा? एक्स की घात तीन अपॉन तीन, लिमिट जीरो से लेके एल तक। तो आई बराबर कितना आ गया? M upon L into L की घात तीन बटे तीन, एक एल से एक एल गया तो आपको मिल गया आई बराबर M L square upon three. तो ये जड़त्व आघूर्ण हो गया किसका? एक क्षण का, एक क्षण का बोले तो एक रॉड का, किस किस अक्ष के सापेक्ष? तो हम कहेंगे अक्ष कहां से पास कर रही? एक एंड से। अक्ष कहां से गुजर रही है बच्चा? रॉड के एक एंड से, और अक्ष रॉड की लंबाई के लंबवत है। तो जड़त्व आघूर्ण कितना हो गया? M L square, M L square upon three. तो इस प्रकार से अपन इस रिजल्ट को अप्लाई कर लेते हैं बच्चा। समझ गए कैसे यूज करना है? फॉर्मूला वही है, फिर से मैं लिख देता हूं, आई बराबर integral dm into R square कह लो या एक्स स्क्वायर कह लो, ये अपना फॉर्मूला है। ठीक है, हमने अभी अभी अप्लाई किया और उससे अपन ने एक रॉड का जड़त्व आघूर्ण निकाला है, जिसकी अक्ष कहां पर है? जिसकी अक्ष रॉड की लंबाई के लंबवत है। देखो ये अक्ष हुई, ये एक्सिस है बच्चा और ये रॉड की लंबाई है, तो अक्ष रॉड की लंबाई के लंबवत है और रॉड के एक सिरे से गुजर रही है। कहां से गुजर रही है? रॉड के एक सिरे से। ठीक है, तो चलिए अभी अपन और कुछ छोटी मोटी चीजों की चर्चा करते हैं जड़त्व आघूर्ण के बारे में, जड़त्व आघूर्ण के बारे में। ठीक है, और छोटी मोटी चीजों की चर्चा करते हैं।
ठीक है। अच्छा, अब आप ये सोच रहे होंगे कि जड़त्व आघूर्ण, जड़त्व आघूर्ण हम तब से चिल्लाए जा रहे हैं, ठीक है, हमने कैलकुलेशन भी कर ली, जड़त्व आघूर्ण होता क्या है, जड़त्व आघूर्ण क्या, क्या होता है। तो हमने कहा जड़त्व सुना है, जड़त्व, तो बोला हाँ सर सुना है, हमने न्यूटन की गति के नियम में सुना था जड़त्व। हमने कहा क्या होता था, तो आपने कहा था जड़त्व होता था किसी भी वस्तु का आलस। जड़त्व क्या होता था, आलस, कि कोई वस्तु अगर चल रही है तो वो चलते ही रहना चाहती है, रुकी है तो रुके ही रहना चाहती है। तो ये क्या हुआ, आलस हुआ। ये किसका आलस हुआ, चलने का आलस हुआ, ठीक है। ट्रांसलेशन, रेखीय गति का आलस हुआ, ठीक है। रेखीय गति को हम स्थानांतरण गति भी कहते हैं, ट्रांसलेटरी मोशन, स्थानांतरण गति। तो उसमें अपन क्या कहते थे कि अगर कोई वस्तु रुकी हुई है तो वो रुकी रहना चाहती है, और कोई वस्तु चल रही है तो वो चलते ही रहना चाहती है। इस गुण को अपन क्या कहते थे, वस्तु का जड़त्व, ठीक है। अब हम बात करते हैं जड़त्व आघूर्ण का। जड़त्व आघूर्ण का तो हम कहते हैं जड़त्व आघूर्ण भी आलस ही होता है। जड़त्व आघूर्ण क्या है बच्चा, ये भी आलस है, लेकिन ये चलने का आलस नहीं, ये घूमने का आलस है। किसका आलस है, घूमने का। तो हम यहां पर ऐसे कह सकते हैं, ऐसे कह सकते हैं कि अगर कोई वस्तु रुकी है तो वो रुके ही रहना चाहती है, और अगर कोई वस्तु घूम रही है तो वो घूमते ही रहना चाहती है, घूमते ही रहना चाहती है बच्चा। तो जड़त्व आघूर्ण आलस है, जड़त्व भी आलस है, लेकिन जड़त्व चलने का आलस है और जड़त्व आघूर्ण घूमने का आलस है। किसका, घूमने का। दो अलग अलग गतियां होती हैं, एक चलना और एक घूमना, ठीक है। तो जड़त्व आघूर्ण को अपन क्या कहते हैं, बेसिकली ये घूमने का जड़त्व है, जड़त्व आघूर्ण, जड़त्व आघूर्ण घूमने का आलस है, घूमने का आलस, आलस बोले तो घूमने का जड़त्व, इसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं, घूर्णीय गति का जड़त्व, जड़त्व। वहां पर अपन कहते थे कि जितना ज्यादा जड़त्व होगा, जितना ज्यादा जड़त्व होगा वस्तु की गति में परिवर्तन करना उतना ही मुश्किल होगा। यहां पर अपन कहेंगे जितना ज्यादा जड़त्व आघूर्ण होगा, जितना ज्यादा जड़त्व आघूर्ण होगा वस्तु की गति में परिवर्तन उतना ही मुश्किल होगा, ठीक है। आप याद करो वहां पर अपन ने क्या कहा था कि जो जड़त्व है, जड़त्व है वो समानुपाती किसके होता है, द्रव्यमान के होता है। और यहां पर अपन क्या कहेंगे, जड़त्व आघूर्ण, जड़त्व आघूर्ण कह रहे हैं, जड़त्व आघूर्ण।
एक यहाँ इसकी जगह m की जगह क्या आ जाता है बच्चा? आई आ जाता है, आई आ जाता है। तो घूमने का आलस उतना ही ज्यादा होगा जितना ज्यादा किसी वस्तु का आई है। तो मतलब समझ गए होंगे कि जड़त्व आघूर्ण हुआ क्या। जड़त्व होता है चलने का आलस, जड़त्व आघूर्ण है घूमने का आलस। अब अपन बात करते हैं कि जो जड़त्व आघूर्ण है ये किन किन कारकों पर निर्भर करता है, ठीक है। जड़त्व आघूर्ण किन किन कारकों पर निर्भर करता है। देखो जड़त्व तो किस पर निर्भर करता था? द्रव्यमान पर। जड़त्व किस पर निर्भर करता था? द्रव्यमान पर। जड़त्व आघूर्ण किस पर निर्भर करता है? तो हम कहते हैं जड़त्व आघूर्ण निम्न कारकों पर निर्भर करता है। तो अक्ष के सापेक्ष द्रव्यमान का वितरण, अक्ष के सापेक्ष द्रव्यमान का वितरण, कि जो द्रव्यमान है वो अक्ष के पास में अक्ष से दूर है, ठीक है। दूसरा अपन क्या कहते हैं कि घूर्ण अक्ष की स्थिति पर, घूर्ण नहीं ये घूर्णन होगा, घूर्णन अक्ष की स्थिति तथा विन्यास पर। कहने का मतलब सिंपल से इतना है कि जड़त्व आघूर्ण किस पर निर्भर करता है? द्रव्यमान पर, और द्रव्यमान अक्ष से कितना दूर है या कितना पास है उस पर निर्भर करता है। तो मैं सिंपल भाषा में अगर इसको लिखूं तो आप यही याद रखना कि जो जड़त्व आघूर्ण आई है ये किस पर निर्भर करता है? द्रव्यमान पर, द्रव्यमान पर। और दूसरा चीज, दूसरा चीज साथ साथ किस पर निर्भर करता है, इसके साथ साथ किस पर निर्भर करता है बच्चा ये, कि द्रव्यमान, द्रव्यमान अक्ष के सापेक्ष कितना दूर है, कितना दूर है। देखो अपन ने मैथमेटिकल डेफिनेशन जो लिखी है ना आई की, तो आई अपन क्या लिख देते थे? M इंटू आर स्क्वायर लिख देते थे, m इंटू आर स्क्वायर. तो m क्या होता था? M क्या होता था? जड़त्व द्रव्यमान। M क्या होता था? द्रव्यमान की कितना द्रव्यमान है, और आर क्या होता था बच्चा? अक्ष से द्रव्यमान की दूरी, की अक्ष से द्रव्यमान की दूरी, की द्रव्यमान के सापेक्ष, सॉरी अक्ष के सापेक्ष, अक्ष के सापेक्ष द्रव्यमान किस प्रकार रूप से वितरित है, बरोबर। तो जो जड़त्व आघूर्ण है वो किस किस पर निर्भर करता है? तो अक्ष के सापेक्ष द्रव्यमान का वितरण, द्रव्यमान पास में है या दूर है, और दूसरी चीज घूर्णन अक्ष की स्थिति तथा अभिविन्यास पर के घूर्णन अक्ष कहाँ है, घूर्णन अक्ष कहाँ है, बरोबर, ठीक है। उसके बाद यहां पर एक पॉइंट लिखा है कि अक्ष से द्रव्यमान वितरण दूर होगा तो जड़त्व आघूर्ण ज्यादा होगा। इंपॉर्टेंट पॉइंट है बेटा ये कि देखो आई समानुपाती किसके, आर स्क्वायर के, आर आई समानुपाती किसके, आर स्क्वायर के, हम ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो अपन यहां से कह सकते हैं कि द्रव्यमान जितना दूर होगा किससे, अक्ष से, द्रव्यमान जितना दूर होगा किससे, अक्ष से, तो जड़त्व आघूर्ण उतना ही ज्यादा होगा, ठीक है। इसको अपन और आसानी से समझ सके ना, समझना चाहो ना तो देखो ये अपनी अक्ष हो गई, एक द्रव्यमान कहां पर है, यहां पर है एम, कितना दूरी पर है, आर दूरी पर है। तो बताओ जड़त्व आघूर्ण कितना हो गया, तो हमने कहा आई बराबर m into R square, I बराबर m इंटू आर स्क्वायर. अब हमने कहा हमने अक्ष ऐसे लिया है, अक्ष ऐसे लिया है और द्रव्यमान, वही द्रव्यमान m लिया है। द्रव्यमान कितना लिया है? M। लेकिन अब हमने द्रव्यमान को कहां रख दिया? अक्ष पर। द्रव्यमान को कहां रख दिया? अक्ष पर। तो अब बताओ जड़त्व आघूर्ण आई बराबर कितना होगा? तो आप कहेंगे द्रव्यमान इंटू द्रव्यमान इंटू अक्ष से दूरी, अक्ष से दूरी का वर्ग। तो अक्ष से दूरी कितनी हो गई? जीरो का वर्ग। तो देखो यहां पर उसी m द्रव्यमान का जड़त्व आघूर्ण कितना है? जीरो, और जबकि यहां पर उसी m द्रव्यमान की वस्तु का जड़त्व आघूर्ण कितना है? M R square, M R square. अगर हम इसको कुछ और दूरी पर कर देते हैं, मान लीजिए टू आर दूरी पर रख देते हैं द्रव्यमान m को ही, द्रव्यमान m को ही, तो अभी इस द्रव्यमान का द्रव्यमान अभी भी m ही है, लेकिन जड़त्व आघूर्ण कितना हो जाएगा? द्रव्यमान कितना m और अक्ष से दूरी कितना है? टू आर का वर्ग, बोले तो ये कितना हो गया? फोर एम आर स्क्वायर। तो द्रव्यमान तीनों ही केसेस में m m m ही है, लेकिन जड़त्व आघूर्ण तीनों बार ही अलग है, क्योंकि द्रव्यमान की अक्ष से दूरी अलग अलग है। ठीक है, तो जड़त्व आघूर्ण किस पर निर्भर करता है? द्रव्यमान पर तथा अक्ष के सापेक्ष द्रव्यमान के वितरण पर, कि द्रव्यमान द्रव्यमान कितना दूर है अक्ष से या कितना पास है, बरोबर ऐसा। चलिए अब देखो बिंदु द्रव्यमान निकाय का जड़त्व आघूर्ण। हमने एक एग्जांपल लिया है जहां पर अपने पास एक आ, कितने मास हैं? तीन मास हैं। ये वाला मास m1, ये वाला मास m2 और ये वाला मास m3, ये वाला मास m3। अब हम आपसे कहें कि जड़त्व आघूर्ण बताओ, जड़त्व आघूर्ण बताओ, तो जब भी आपसे कोई कभी कहे कि जड़त्व आघूर्ण बताओ कितना होगा, तो आप पटाख से आंसर मत दे देना कि इतना होता है, फॉर्मूला याद है तो ठीक है। आप कहोगे कि जड़त्व आघूर्ण हम जरूर बताएंगे, जड़त्व आघूर्ण कितना होता है हम जरूर बताएंगे, लेकिन पहले आप ये बताओ कि अक्ष कहाँ है, अक्ष कहाँ है, क्योंकि जड़त्व आघूर्ण किस पर निर्भर करता है बच्चा? अक्ष पर। कहां किस पर निर्भर करता है? अक्ष पर। तो जब भी कहा जाए कि आपसे कि जड़त्व आघूर्ण बताओ, तो तुरंत आपका पहला सवाल होना चाहिए कि अक्ष बताओ कहाँ है। तो अब बताइए इस सवाल में अपन किस अक्ष के पड़ता जड़त्व आघूर्ण निकालें? तो यहां पर हमें तीन अक्ष दिखाई दे रही है बेटा, हम एक एक करके तीनों अक्ष के पड़ता जड़त्व आघूर्ण निकालते हैं। आओ मेरे प्यारे नन्हे मुन्ने ग्यारहवीं क्लास के बच्चों, तो हम सबसे पहले जड़त्व आघूर्ण निकालते हैं एक्स अक्ष के पड़ता। तो एक एक करके तीनों द्रव्यमानों को पकड़ो और उनसे पूछो कि तुम्हारा जड़त्व आघूर्ण कितना है। तो हमने पहले द्रव्यमान m1 को पकड़ा, तो m1 द्रव्यमान है वो x अक्ष पर ही है, ये x अक्ष है। तो बताओ इस द्रव्यमान की x अक्ष, देखो अपन जड़त्व आघूर्ण किस अक्ष के पड़ता लिख रहे हैं? X अक्ष के पड़ता। तो इस द्रव्यमान m1 की x अक्ष से दूरी कितनी है? तो हम कहेंगे m1 और x अक्ष से दूरी इसकी है जीरो, क्योंकि ये x अक्ष पर ही है। समझे बच्चा?
अब अपन लिखते हैं यहाँ पर प्लस द्रव्यमान कितना है यहाँ पर, दूसरा द्रव्यमान देखो, द्रव्यमान कितना है m2 और x अक्ष से दूरी इसकी कितनी है, तो ये रही x अक्ष, ये x अक्ष है, तो x अक्ष से लंबवत दूरी कितनी है बच्चा इसकी b है, तो इंटू बी स्क्वायर प्लस अपन ने तीसरा द्रव्यमान पकड़ा m3, तो द्रव्यमान कितना हो गया m3 और x अक्ष से, x अक्ष से इसकी लंबवत दूरी कितनी हुई, तो देखो z अक्ष यहां बनाई हुई अपन ने, लेकिन वास्तव में z अक्ष कहां होती है, इधर बाहर, z अक्ष कहां होती है बाहर, ऐसे। अब z अक्ष पर कोऑर्डिनेट कितना है zero comma zero comma c, मतलब x में कितना चलना है जीरो, y में कितना चलना है जीरो, z में कितना चलना है c, तो x में चले जीरो, y में चले जीरो, z में चले c। तो बताओ इस द्रव्यमान की, द्रव्यमान यहां कहीं होगा, देखो मैंने बनाया यहां है लेकिन वास्तव में द्रव्यमान यहां कहीं होगा, यहां पर, और इसकी केंद्र से सॉरी एक्स अक्ष से जो दूरी है वो सी के बराबर होगी, किसके बराबर होगी बच्चा, सी के बराबर। तो अपन क्या लिख देंगे इंटू सी स्क्वायर। तो जड़त्व आघूर्ण आ गया किस अक्ष के परितः, एक्स अक्ष के परितः। अब अपन चलो जड़त्व आघूर्ण निकालते हैं जेड अक्ष के परितः, किसके परितः, जेड अक्ष के परितः। तो जेड अक्ष कहां पर है, यहां पर है, ये रही अपनी जेड अक्ष, ठीक है, ऐसे बनी हुई है, वास्तव में कहां होती है, बाहर की ओर होती है। तो हम सबसे पहले m1 की बात करते हैं, तो m1 द्रव्यमान कितना है m1। अब बताओ जेड अक्ष, जेड अक्ष कहां है, इधर पेन दिखाई दे रहा है, hello hi how are you, खाना खा के जाना, इधर ध्यान दो, जेड अक्ष ये रहा, ये रहा बच्चा जेड अक्ष। अब जेड अक्ष से लंबवत दूरी कितनी है, तो देखो यहां से यहां तक की दूरी ये कितनी होगी, ये वाली दूरी ए होगी बच्चा, जेड अक्ष यहाँ है, तो जेड अक्ष से बताओ द्रव्यमान की दूरी कितनी है, ए है, बस दूरी लिखना आना चाहिए आपको, तो ए का वर्ग, अक्ष से दूरी कितनी है ये देखना आना चाहिए, काम खत्म। प्लस M2 द्रव्यमान, तो M2 द्रव्यमान कहां पर है बच्चा, यहां पर है, जेड अक्ष ए है, तो जेड अक्ष से M2 की दूरी कितनी हुई, बी हुई, तो बी का वर्ग प्लस द्रव्यमान कितना M3। अब द्रव्यमान M3 Z अक्ष पर ही रखा हुआ है, जैसे ए अक्ष है तो द्रव्यमान इसी अक्ष के ऊपर ही रखा हुआ है, तो अक्ष से द्रव्यमान की दूरी कितनी हो गई, जीरो, तो जीरो का वर्ग हो गया, ठीक है। अब हम आपसे कहते कि चलिए आप जड़त्व आघूर्ण ज्ञात कीजिए बाई अक्ष के परितः, बाई अक्ष के परितः जड़त्व आघूर्ण निकालिए इन्हीं द्रव्यमान के निकाय का। तो ये तो अपनी जेड अक्ष हो गई थी बच्चा, और ये है अपनी बाई अक्ष, ये है अपनी बाई अक्ष। अब बाई अक्ष के परितः इस द्रव्यमान के निकाय का जड़त्व आघूर्ण कितना होगा, ये आप सॉल्व करना, ये आपका होमवर्क है, आंसर कमेंट सेक्शन में बताना। आंसर कहां पर बताना बच्चा, कमेंट सेक्शन में, ठीक है बच्चों। चलिए अपन कहानी को आगे बढ़ाते हैं। तो अब देखो आगे बढ़ाते हुए अपन बात करते हैं एक समान द्रव्यमान की बलय, एक समान द्रव्यमान की बलय की चर्चा करते हैं। तो बलय क्या होता है बच्चा, रिंग। बलय क्या होता है बच्चा, रिंग, रिंग, बलय। तो देखिए हमारे पास ये बलय है एक, और ये बलय की अक्ष हो गई है, बलय की अक्ष हो गई है ऐसे, ठीक है। तो बलय की अक्ष कहां पर है, तो अपन कहें बलय की अक्ष इसके केंद्र से गुजर रही है। तो इस अक्ष के बारे में अगर मुझे जानकारी देना होगा तो हम कहेंगे अक्ष अक्ष द्रव्यमान केंद्र सेंटर ऑफ मास से पास हो रही है, मतलब गुजर रही है, तथा तथा वलय के वलय के तल के लंबवत है, तल के लंबवत है, वलय के तल के लंबवत है, बरोबर। ए अक्ष के बारे में आपकी जानकारी हो गई, ठीक है। ये द्रव्यमान केंद्रीय होगा बच्चा, इसका बीच वाला पॉइंट। अगर हम इसको ऊपर से देखें, यहाँ पर लेट के ऐसे ऊपर से इस वलय को देखें तो ऊपर से हमें ये वलय कैसी दिखाई देगी? तो ऊपर से बच्चा हमें ये वलय दिखाई देगी कुछ ऐसी ऐसी, ऊपर से देखने पर, टॉप व्यू, टॉप व्यू। ये हमने क्या बनाया है बच्चा यहाँ पर, टॉप व्यू। हम कहां से देख रहे हैं इसको? ऊपर से। तो ऊपर से देखेंगे तो हमें ऐसा पूरा वलय दिखाई देगा और इसका यहां पर अक्ष होगा, अक्ष होगा इस तल के लंबवत, यहां पर इसका अक्ष होगा। अब देखो इस वलय का कुल द्रव्यमान कितना है, m है, और वलय की त्रिज्या कितनी है बच्चा, r है। बल्कि वलय की त्रिज्या कितनी है, r है। तो यहां पर देखिए कि अगर हमें इस निकाय का जड़त्व आघूर्ण ज्ञात करना है तो आप कोई भी द्रव्यमान उठा के देख लो, ये वाला द्रव्यमान, हम यहाँ का द्रव्यमान देखें तो केंद्र से कितनी दूरी पर आर, यहाँ का द्रव्यमान देखें तो केंद्र से कितनी दूरी पर आर, यहाँ का द्रव्यमान देखें तो केंद्र से कितनी दूरी पर आर, कोई भी द्रव्यमान उठा लो, ये वाला द्रव्यमान देखा तो केंद्र से कितनी दूरी पर आर है, ठीक है। तो देखो कुल द्रव्यमान कितना है, एम है। आई अपन कैसे लिखते हैं, कुल द्रव्यमान कितना है, एम है, और इस एम द्रव्यमान की अक्ष से दूरी बताओ, इस द्रव्यमान की अक्ष से दूरी बताओ, तो हम कहेंगे ये सारा का सारा द्रव्यमान, कौन सा द्रव्यमान बच्चा, ये सारा का सारा जो द्रव्यमान है ये अक्ष से आर दूरी पर है। कितना दूरी पर है, आर दूरी पर है। देखो द्रव्यमान एक ही जगह नहीं रखा है, द्रव्यमान यहां पर फैला हुआ है, लेकिन पूरा का पूरा द्रव्यमान अक्ष से आर दूरी पर है। तो जड़त्व आघूर्ण बच्चा कितना हो गया यहां पर, एम इंटू are का वर्ग, एम आर स्क्वायर। इसको डायरेक्ट बच्चा याद रखते हैं, बहुत काम के रिजल्ट होते हैं, इसका बहुत यूज आता है, ठीक है। अब देखो ये रिंग पूर्ण हो ऐसा जरूरी नहीं है, हमने कहा कि इस तरीके से हमारा सिर्फ चाप है, क्या है बच्चा, एक चाप है, ठीक है, और ये चाप का क्या है, केंद्र है, चाप का क्या है बच्चा, केंद्र है, और चाप की जो त्रिज्या है बच्चा वो कितनी है, आर है, मतलब ये वाली दूरी कितनी है, आर है, ठीक है। अब इसका कुल द्रव्यमान कितना है, एम है, तो अभी भी इसका जड़त्व आघूर्ण कितना हो जाएगा, तो हम कहेंगे देखो कुल द्रव्यमान कितना है, तो आप कहेंगे कुल द्रव्यमान इसका एम दिया गया है, कुल द्रव्यमान इसका कितना है, एम है, और बताओ अक्ष से, अक्ष से सारा का सारा द्रव्यमान कितनी दूरी पर है, आर दूरी पर है। देखो ये रही अक्ष, ये रही बच्चा अक्ष, तो कोई भी द्रव्यमान का भाग उठा के देख लो बच्चा, अक्ष से आर दूरी पर ही है। तो द्रव्यमान कितना है? एम, और द्रव्यमान की अक्ष से लंबवत दूरी कितनी है? आर, तो एम आर स्क्वायर। तो पूरी वलय ना होके वलय का कुछ भाग होता, लेकिन एम द्रव्यमान का ही, एम द्रव्यमान का ही, ठीक है। तो ध्यान देना इसका द्रव्यमान कितना है? एम है, किसका? इस पूरे भाग का, इस चाप का द्रव्यमान कितना एम है और द्रव्यमान की अक्ष से दूरी कितनी है? आर है। तो इसका जड़त्व आघूर्ण भी कितना हो गया बच्चा? एम आर स्क्वायर हो गया, ठीक है। अब देखो बच्चा, एक समान द्रव्यमान की चकती, एक समान द्रव्यमान की चकती, तो देखो अक्ष कहाँ है, अक्ष के लिए मैं चर्चा करता हूं, तो ये अक्ष हो गई इसकी, अक्ष कहाँ है बच्चा? इसके तल के लंबवत, चकती के तल के लंबवत। मैं ऐसे बनाना चाहूं तो ये अपनी चकती हो गई बच्चा, ये चकती हो गई, और अक्ष यहां पर है, अक्ष कहां पर है? यहां पर। तो यहां से जो जड़त्व आघूर्ण होता है इसका ये होता है M R square upon two, याद रखना बच्चा डायरेक्ट कि जड़त्व आघूर्ण कितना होता है चकती का, M R square by two. अगर हम ऊपर से देखें, ऊपर से देखें तो ये फोटो हमें ऐसा दिखाई देगा, तो ये टॉप व्यू है, ये क्या बच्चा? टॉप व्यू, किसका? इसका, ठीक है, याद रखना। एम क्या है? इसका कुल द्रव्यमान है, एम इसका कुल द्रव्यमान है, और बरखुरदार आर क्या है? इसकी त्रिज्या है, आर क्या है? चकती की त्रिज्या, समझे? तो ये रिजल्ट याद रखना। इसके बाद इसका केस मैंने अभी सॉल्व करके बताया ही है, आई बराबर कितना होगा? M L square upon three, जहां पर एम इसका द्रव्यमान हुआ और एल क्या है? इसकी लंबाई। इसका तो मैंने थोड़ी देर पहले आपको प्रूफ भी बताया था बच्चों, ठीक है। अक्ष कहां से गुजर रही है? एक सिरे से, रॉड के एक सिरे से, और रॉड के लंबाई के लंबवत है, रॉड के लंबाई के लंबवत है, ठीक है। अब देखो असमान द्रव्यमान की क्षण, असमान द्रव्यमान की क्षण, ठीक है। तो असमान द्रव्यमान की क्षण के लिए हम द्रव्यमान घनत्व देंगे आपको। तो द्रव्यमान घनत्व, रेखीय द्रव्यमान घनत्व म्यू बराबर मैंने आपको कितना दे दिया? के इंटू एक्स। कितना दे दिया है बच्चा? के इंटू एक्स। ये रेखीय द्रव्यमान घनत्व है, रेखीय द्रव्यमान घनत्व मैंने आपको बता दिया है, वो कितना है? म्यू है। तो अगर रेखीय द्रव्यमान घनत्व है तो यहां पर अपन क्या करेंगे? अक्ष से एक्स दूरी पर एक छोटा सा टुकड़ा काटेंगे जिसकी चौड़ाई कितनी होगी बच्चा? डीएक्स होगी, ठीक है। अब इस छोटे से टुकड़े का द्रव्यमान अपन क्या कहते थे बच्चा? डीएम। इस छोटे से टुकड़े का ही द्रव्यमान तो अपन डीएम कहते थे। तो देखो एक इकाई लंबाई का द्रव्यमान, रेखीय द्रव्यमान घनत्व का मतलब क्या हुआ कि एक इकाई लंबाई का द्रव्यमान कितना है? म्यू है। एक इकाई लंबाई का द्रव्यमान कितना है? म्यू। इसका मतलब ही होता है एक इकाई लंबाई का द्रव्यमान, एक इकाई लंबाई का द्रव्यमान। वो कितना है बच्चा? म्यू है। तो dx इकाई लंबाई का द्रव्यमान कितना हो जाएगा? Dx इकाई लंबाई का द्रव्यमान कितना हो जाएगा? तो आप कहेंगे dx इंटू म्यू ठीक है? और dx इकाई लंबाई के ही द्रव्यमान को अपन क्या कहते थे? Dm तो dm का मान कितना हो गया? म्यू इंटू dx बस आपको dm मिल गया, काम खत्म। Dm मिल गया, काम खत्म। अगर आपको जड़त्व आघूर्ण ज्ञात करना है तो I बराबर कितना हो जाएगा? Integral dm into x square तो I बराबर कितना हो गया? इंटीग्रल dm की जगह आप क्या लिखेंगे? Mu into dx into x square और लिमिट कहाँ से कहाँ तक पुट कर दोगे? लिमिट पुट कर दोगे बच्चा ज़ीरो से लेके एल तक, और यहाँ पर म्यू का मान कितना है? म्यू का मान कितना दिया गया आपको? K into x तो म्यू की जगह क्या रखोगे? K इंटू एक्स रखोगे। तो अंततः बच्चा ये समीकरण आपको मिलेगा, इंटीग्रेशन आपको ही करना है। समीकरण क्या मिलेगा? I is equal to integral mu की जगह क्या लिख दिए? K into x into d x into x square. Zero से एल तक लिमिट लगा के इंटीग्रेशन करके आंसर कमेंट सेक्शन में बताना बच्चों। बताओगे? ठीक है, इंटीग्रेशन करना आपका होमवर्क है बच्चों। अपन आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़े, आओ कम ऑन कम ऑन। तो आगे बढ़ते हुए बच्चा हमारे पास अब है एक नत तल का जड़त्व आघूर्ण, नत तल का जड़त्व आघूर्ण। तो बच्चा ध्यान देना, इसमें एक इंपॉर्टेंट पॉइंट याद रखना, आपके जीवन में बहुत काम आएगा ये पॉइंट। ये पॉइंट आपके जीवन में बहुत ही काम आने वाला है। पॉइंट क्या है कि वो द्रव्यमान, या अपन ऐसे लिख लेते हैं, जो द्रव्यमान अक्ष के अनुदिश होता है, अनुदिश होता है, या हम कहें अक्ष पर होता है, अक्ष पर होता है, अनुदिश होता है या अक्ष पर होता है, या अक्ष पर होता है, वह जड़त्व आघूर्ण नहीं देता है, वह जड़त्व आघूर्ण नहीं देता है। इस पॉइंट को बच्चा याद रखना कि जो मास एक्सिस के अलोंग होता है, अक्ष के अनुदिश होता है, वह द्रव्यमान, वह द्रव्यमान का भाग क्या करता है बच्चा? जड़त्व आघूर्ण नहीं देता है। ठीक है, तो अब देखिए कि यहाँ पर अपनी लंबाई कितनी है, इसकी लंबाई मान लीजिए, मान क्या लीजिए एल है, क्षण है तो उसकी लंबाई कितनी है बच्चा? एल है। मैं यहाँ बना देता हूं, इसकी लंबाई कितनी है बच्चा? इसकी लंबाई एल है।
ठीक है। अब एल के अपन घटक करते हैं तो एल के दो घटक हो गए, एल का एक घटक इधर आएगा और एल का दूसरा घटक इधर आएगा। लंबाई के घटक कर लो आप ऐसे। तो एल का इधर वाला घटक कितना हुआ? एल कॉस थीटा, और इधर वाला घटक कितना हुआ? L sine theta, L sine theta, L sine theta. अब देखो, अब देखो, अगर हमें जड़त्व आघूर्ण निकालना है इस निकाय का, इस निकाय का जड़त्व आघूर्ण निकालना है, तो बच्चा ये एल कॉस थीटा वाला जड़त्व आघूर्ण नहीं देगा। क्यों? क्योंकि यह वाली लंबाई, ये वाली लंबाई द्रव अक्ष के अनुदिश है, अक्ष यही है ना बच्चा, अक्ष ही है, तो हम कहेंगे एल कॉस थीटा वाला लंबाई अक्ष पर है। कहां पर है? अक्ष पर है, अतः इसके सापेक्ष जड़त्व आघूर्ण कितना हो गया? जीरो। जड़त्व आघूर्ण नहीं होगा मतलब जड़त्व आघूर्ण कितना हो गया? जीरो। तो अब देखो हमारे पास बचा क्या, हमारे पास आप मान लो काल्पनिक रूप से एक ऐसी क्षण बची है जिसकी लंबाई कितनी है? एल साइन थीटा। काल्पनिक रूप से हमारे पास एक ऐसी क्षण बची है जिसकी लंबाई कितनी है? एल साइन थीटा है। तो जड़त्व आघूर्ण बराबर कितना होता था? M L square upon three होता था सूत्र। सूत्र क्या होता था क्षण के लिए बच्चा, क्षण के लिए आई बराबर क्या होता था? M L square upon three होता था। तो यहां पर आई बराबर अपन क्या लिखेंगे? आई बराबर हो जाएगा एम, लंबाई जो कि अक्ष के लंबवत है वही लेंगे, अक्ष के अनुदिश वाली लंबाई जड़त्व आघूर्ण नहीं देगी, तो एल साइन थीटा का होल स्क्वायर अपॉन थ्री, ये आंसर हो गया। तो बच्चा ध्यान देना कि जो द्रव्यमान अक्ष पर लाई करेगा, अक्ष के अनुदिश होगा, अक्ष के ऊपर होगा, वो जड़त्व आघूर्ण कभी नहीं देगा। ठीक है, तो यहां पर रॉड की लंबाई के दो घटक की, इस घटक करके सिर्फ आप क्या करो, है ना, ये अपनी टेक्निक है, क्या है बच्चा, अपनी टेक्निक। ऑल्दो हम इसको इंटीग्रेशन से भी निकाल सकते हैं। ठीक है, तो एल कॉस थीटा जड़त्व आघूर्ण नहीं देगा, जड़त्व आघूर्ण कौन सा घटक देगा? L sine theta, L sine theta, तो जड़त्व आघूर्ण कितना हो गया? M into L sine theta का whole square upon three, three. आइए बच्चों, हम्म, अब अपन बात कर लेते हैं एक खोखले गोले का जड़त्व आघूर्ण। खोखला गोला जैसे कि प्लास्टिक की बॉल, तो इसका जड़त्व आघूर्ण बराबर होता है दो बटे तीन एम आर स्क्वायर। याद रखना बच्चा डायरेक्ट, याद रखना डायरेक्ट। एम इसका द्रव्यमान है और आर क्या है बच्चा, इसकी त्रिज्या है, आर क्या है इसकी त्रिज्या। ठीक है, खोखले गोले के बाद अपन चलेंगे एक समान ठोस गोले के कारण जड़त्व आघूर्ण। तो जो ठोस गोले के कारण जड़त्व आघूर्ण कैसे लिखेंगे अपन, ठोस गोला द्रव्यमान कितना है, एम है, और इस ठोस गोले की जो त्रिज्या है वो भी कितना, वो कितना है, आर ही है। त्रिज्या कितनी है बच्चा, ठोस गोले की आर। तो इसका जड़त्व आघूर्ण आई बराबर होता है, ये होता है two upon five M R square. अक्ष कहां से गुजर रही है ध्यान देना, अक्ष द्रव्यमान केंद्र से गुजर रही है। अक्ष कहां से गुजर रही है बच्चा, द्रव्यमान केंद्र से। तो ये आई सेंटर ऑफ मास से ही है, द्रव्यमान केंद्र से। ये सबसे ज्यादा बच्चा यही वाला रिजल्ट काम आएगा आपको आगे।
ठोस गोला, ठोस गोले का आप उपयोग बहुत ज्यादा करते हैं अपन बेलनीय गति में। तो ये तो बच्चा नींद में भी आपको याद रहना चाहिए कि ठोस गोले का जड़त्व आघूर्ण होता है दो बटे पांच एम आर स्क्वायर बच्चों। अब इनका काम तो बहुत कम आता है, कभी डायरेक्ट इसी के लिए पूछ ही लिया तो जरूरत पड़ेगी, नहीं तो वैसे सवालों में जरूरत नहीं पड़ती है। खोखले शंकु का जड़त्व आघूर्ण, तो दर्शाई गई अक्ष के परितः, दर्शाई गई अक्ष के परितः खोखले गोले का, खोखले शंकु का जड़त्व आघूर्ण होता है दो बटे पांच एम आर स्क्वायर होता है बच्चा। क्या होता है? दो बटे पांच एम आर स्क्वायर, जहां पर आर क्या है बच्चा, इसकी बेस की त्रिज्या, ये आर है, एम इसका द्रव्यमान है खोखले शंकु का, ठीक है। अब खोखला शंकु पढ़ा है तो ठोस शंकु भी पढ़ लेते हैं। ठोस शंकु का जड़त्व आघूर्ण कितना होता है, इसकी त्रिज्या अपन कितनी कह देते हैं बच्चा, आर कह देते हैं। तो अभी जड़त्व आघूर्ण दर्शाई गई अक्ष पड़ता, अक्ष दिखाई दे रही है, इसकी हाइट के अनु, मतलब जो अक्ष है बच्चा ये इसकी ऊंचाई के अनुदिश है, ठीक है। तो इस अक्ष के पड़ता इसका जड़त्व आघूर्ण होता है तीन बटे दस, तीन बटे दस एम आर स्क्वायर, ठीक है बच्चों, इसको भी याद रखने का भाई। आगे बढ़ूं मैं, चलिए। तो एक कुछ ज्यामितियां हैं उनको याद रखना है। अब देखो खोखले बेलन का जड़त्व आघूर्ण, इस दर्शाई गई अक्ष के पड़ता खोखले बोलन, बेलन का जड़त्व आघूर्ण हमें बताना है। इसकी त्रिज्या कितनी है, आर है, इसका द्रव्यमान कितना है, एम, तो इसका जड़त्व आघूर्ण कितना हो जाता है, ये एम आर स्क्वायर। क्या हो जाएगा बच्चा, एम आर स्क्वायर, याद रखना बच्चा, ठीक है। ठोस गोले के लिए कितना हो जाता है, M R square by two, M R square by two, इसको भी बच्चा याद रखना, जहां पर आर इसकी त्रिज्या है और एम इसका द्रव्यमान है, ठीक है। इनको अपन को बच्चा डायरेक्ट याद रखना है इन रिजल्ट्स को, ठीक है। अब इसके बाद अपन और आगे बढ़ते हैं तो अपन जड़त्व आघूर्ण की मुख्य प्रमेय की चर्चा करते हैं। जड़त्व आघूर्ण की मुख्य प्रमेय की चर्चा करते हैं। तो जड़त्व आघूर्ण की मुख्य प्रमेय बेटा दो ही हैं, समांतर अक्षीय प्रमेय, लंबवत अक्षीय प्रमेय और गुणनफल अक्षीय प्रमेय का आपको जरूरत नहीं पड़ेगा, मैंने खुद से बनाई है, ऐसा ऐसी कोई प्रमेय होती नहीं है, ठीक है। तो जो हमें जरूरत होगी किसकी, वो दो प्रमेय है, एक समांतर अक्षीय प्रमेय और एक लंबवत अक्षीय प्रमेय, ठीक है। अब देखो इनका उपयोग क्या है। देखो जो मुख्य ज्यामिति है उनकी दर्शाई गई अक्ष के पड़ता तो हमने जड़त्व आघूर्ण निकाल लिया, जैसे द्रव्यमान केंद्र से निकाला है, ज्यादातर वस्तुओं का जड़त्व आघूर्ण अपन ने कहां से निकाला है, द्रव्यमान केंद्र के सापेक्ष। लेकिन कभी कोई ऐसा निकाय आपको दिया गया हो जिसका जड़त्व आघूर्ण द्रव्यमान केंद्र के सापेक्ष न ज्ञात करके किसी दूसरे अक्ष के सापेक्ष ज्ञात करना हो, ठीक है। उदाहरण के लिए, उदाहरण के लिए जैसे मैं आपसे कहूं कि एक ठोस गोला था, क्या था बच्चा, ठोस गोला, ठीक है। ठोस गोले की अपन ने अक्ष बनाई थी कहां पर, यहां पर, यहां पर। तो इस अक्ष के पड़ता जड़त्व आघूर्ण बताओ कितना, तो आप कहेंगे सर जी इस अक्ष के पड़ता जड़त्व आघूर्ण हमने अभी अभी ज्ञात किया था दो बटे पांच एम आर स्क्वायर, दो बटे पांच एम आर स्क्वायर इस अक्ष के परितः, ठीक है। ये सॉलिड स्फीयर है, ठोस गोला।
अब हम आपसे कहें कि इस अक्ष के परितः नहीं, मुझे दूसरी अक्ष, कोई अक्ष यहाँ से गुजर रही है। कहाँ से गुजर रही है? यहाँ से, जो इस पर स्पर्श रेखा है। इस अक्ष के पड़ता जड़त्व आघूर्ण बताओ, तो कैसे ज्ञात करेंगे? इस अक्ष के पड़ता, ये हमारी नई अक्ष है, इस अक्ष के पड़ता जड़त्व आघूर्ण बताओ। तो ये तो अपन ने पढ़ा ही नहीं है, ये तो अपन ने पढ़ा ही नहीं है। तो इस अक्ष के पड़ता जड़त्व आघूर्ण अपन कैसे ज्ञात करते हैं? समांतर अक्ष की प्रमेय से, समांतर अक्ष की प्रमेय से, ठीक है। इसका ये नाम क्यों दिया, इसका ये नाम अपन ने क्यों दिया समांतर अक्ष की प्रमेय? वो इसलिए दिया क्योंकि देखो ये अक्ष आपको पता है और इस अक्ष के पड़ता जड़त्व आघूर्ण आपको ज्ञात करना है, ये दोनों अक्ष एक दूसरे के समांतर हैं। तो समांतर अक्ष की प्रमेय में अक्ष एक दूसरे के समांतर होनी चाहिए। तो अभी तो मैंने ये नहीं बताया कि समांतर अक्ष की प्रमेय क्या होती है, ये हम कह रहे हैं समांतर अक्ष की प्रमेय की हमें जरूरत क्यों है, जरूरत क्यों है समझ में आया? इस अक्ष के पड़ता हमें जड़त्व आघूर्ण बच्चा पता है, इस अक्ष के पड़ता जड़त्व आघूर्ण हमको पता है इतना होता है, हम कहें इस अक्ष के पड़ता जड़त्व आघूर्ण बच्चा ज्ञात कीजिए, ज्ञात कीजिए, ठीक है। अब देखो दूसरी लंबवत अक्ष की प्रमेय है, कौन सी लंबवत अक्ष की प्रमेय? तो जैसे मान लीजिए हमारे पास एक रिंग है, क्या है बच्चा? रिंग है, ठीक है। ऐसे बना देता हूं मैं, चलिए रिंग बोले तो बलय, अच्छे से बन जाओ भाई। ये हमारे पास एक बलय है, ठीक है। अब इस बलय के लिए इस अक्ष के पड़ता तो अपन को जड़त्व आघूर्ण पता है, इस अक्ष के पड़ता बताओ जड़त्व आघूर्ण कितना होता है, तो आप कहेंगे सर जी सर जी इस अक्ष के पड़ता जड़त्व आघूर्ण होता है, सर जी सर जी इस अक्ष के पड़ता जड़त्व आघूर्ण होता है आई बराबर M R square, M R square. अब हम आपसे कहेंगे इस अक्ष के पड़ता नहीं, मुझे इस अक्ष के पड़ता जड़त्व आघूर्ण ज्ञात करके बताओ, इस अक्ष के पड़ता। ये अब हमारी नई अक्ष है, तो देखो समझ में आ गया, ये दोनों अक्ष एक दूसरे के लंबवत हैं, ये दोनों के अक्ष क्या हैं, एक दूसरे के लंबवत हैं। तो इस नई अक्ष के पड़ता जड़त्व आघूर्ण, नई अक्ष के पड़ता जड़त्व आघूर्ण अपन ज्ञात कर सकते हैं किसकी सहायता से, किसकी सहायता से? देखो अक्ष लंबवत हैं तो ये लंबवत अक्ष की प्रमेय की सहायता से, अक्ष की प्रमेय की सहायता से, सहायता से, समझे बच्चों? तो चलिए शुरू करते हैं अपन एक एक करके दोनों प्रमेय को पढ़ना, दोनों प्रमेय के कथन को अपन जानेंगे। तो सबसे पहले बात अपन कर लेते हैं समांतर अक्ष के प्रमेय की। समांतर अक्ष की प्रमेय जिसे अंग्रेजों की भाषा में कहते हैं पैरेलल एक्सिस थ्योरम। तो इसमें मान लीजिए हमारी इस प्रकार से कोई वस्तु है, इस प्रकार से कोई वस्तु है जिसका द्रव्यमान कितना है, एम है। द्रव्यमान कितना है बरखुरदार, एम है। और ए इस वस्तु का द्रव्यमान केंद्र है, सेंटर ऑफ मास है, और सेंटर ऑफ मास के पड़ता जड़त्व आघूर्ण अपन को पता है, सेंटर ऑफ मास वाली अक्ष के पड़ता जड़त्व आघूर्ण अपन को पता है, ठीक है, कितना है आईसीएम। या हम कहें पता नहीं भी है तो अपन कह देते हैं इसका जड़त्व आघूर्ण कितना आईसीएम, ऐसा अपन मान लेते हैं। क्या करते हैं, मान लेते हैं, ठीक है। अब हम कहते हैं आपसे कि कोई दूसरी अक्ष है, कोई दूसरी अक्ष है कहां पर, यहां पर, जो कि पहले वाले अक्ष के समांतर है, और दोनों अक्षों के बीच की दूरी, दोनों अक्षों के बीच की दूरी कितनी है, डी है। कैपिटल डी लिखा है, कैपिटल डी लिख दो। दोनों अक्षों के बीच की दूरी कितनी है, कैपिटल डी। तो इस अक्ष को हम कह रहे हैं नई अक्ष, तो इस नई अक्ष के पड़ता जड़त्व आघूर्ण ज्ञात कीजिए, जड़त्व आघूर्ण ज्ञात कीजिए। तो हम कहते हैं नई अक्ष के पड़ता जड़त्व आघूर्ण आई न्यू, नई अक्ष के पड़ता जड़त्व आघूर्ण आई न्यू बराबर आईसीएम, आईसीएम द्रव्यमान केंद्र वाली अक्ष के पड़ता जड़त्व आघूर्ण और plus, plus M into D square, M into D square. देखो आईसीएम तो आप जानते हैं, आईसीएम क्या है, द्रव्यमान केंद्र से गुजरने वाली अक्ष के पड़ता जड़त्व आघूर्ण, ठीक है। और m into D square, M क्या है बच्चा इसका द्रव्यमान, एम क्या है बच्चा इसका द्रव्यमान, और डी क्या है अक्षों के बीच की दूरी, अक्षें समांतर हैं तो बीच की दूरी नियत होगी, तो अक्ष आपने कितना दूरी से शिफ्ट किया, अक्षों के बीच की दूरी क्या है डी, तो बस डी का वर्ग। तो सिंपल सी चीज है, आप इसको जानते हैं, बस यहां पर क्या चीज आया, नया द्रव्यमान गुणा अक्षों के बीच की दूरी का वर्ग। तो ये आपका समांतर अक्ष की प्रमेय का कथन है, टाइपिंग में भी बच्चा वही लिखा हुआ है। बात क्लियर है, बात क्लियर है। तो ऑब्वियसली बेटा ध्यान देना कि यहां पर जो अक्ष हैं, यहां पर क्या है बच्चा, अक्ष वो एक दूसरे के समांतर होनी चाहिए, ठीक है। अब अपन आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ते बात करते हैं समांतर अक्ष की प्रमेय के अनुप्रयोग, ठीक है। इसके यूजेस देख लेते हैं अपन कुछ। तो जैसे हमने कहा मान लीजिए हमारा सॉलिड स्फीयर है, क्या है, ठोस गोला है, और ये आईसीएम हो गया, ये क्या हो गया बच्चा, आईसीएम हो गया, मतलब सेंटर ऑफ मास वाली अक्ष हो गई। अब हमने कहा इसके लिए हमने जो नई अक्ष बनाई है वो यहां पर है, नई अक्ष कहां पर, यहां पर है, ठीक है। और नई अक्ष के बारे में आपको क्या जानकारी दी गई है, न्यू अक्ष है, न्यू एक्सिस, न्यू एक्सिस है, ठीक है। अब न्यू एक्सिस बताओ, इसके इन दोनों अक्षों के बीच की दूरी कितनी हुई, तो हमने कहा इन दोनों अक्षों के बीच की दूरी ये रही कैपिटल डी, जो वास्तव में किसके बराबर हो जाएगी बच्चा, इस गोले के त्रिज्या की, इस गोले की त्रिज्या की। ये बच्चा क्या है, आकृति क्या है, सॉलिड स्फीयर है, सॉलिड स्फीयर, ठोस गोला, सॉलिड स्फीयर। तो अब सिंपली आपको क्या करना है, समांतर अक्षीय प्रमेय चिपका देना है। और कैसे चिपकाओगे समांतर अक्षीय प्रमेय, तो कथन होता है I new is equal to I C M plus M into D square. तो आई नई अक्ष के परितः कितना हो जाएगा बरखुरदार, आई सी एम कितना होता है दो बटे पांच एम आर स्क्वायर, ये कई बार चर्चा कर चुके हैं अपन इसकी। आई सी एम का मान कितना होता है बच्चा इसके लिए दो बटे पांच एम आर स्क्वायर और plus M into D square, M और डी का मान कितना है, देखो चित्र से देख लो, दोनों अक्षों के बीच की दूरी हमें यहां से दिखाई दे रही है कि ये गोले की त्रिज्या के बराबर है, है या नहीं है, देख के बताओ बरखुरदार। देख लिया, देख लिया, शाबाश बेटा, शाबाश शाबाश, आप बहुत तेज हो, चीते हो चीते। अरे भाई कहां पहुंच गए, क्या हो बच्चा, चीते हो आप। आई न्यू इक्वल टू कितना हो गया, इसको ऐड करोगे तो seven M R square by five, ये जोड़ के आ जाएगा बच्चा, ठीक है। नई अक्ष के पड़ता जड़त्व आघूर्ण। और अनुप्रयोग देखते हैं, और अनुप्रयोग देखते हैं। अब जैसे अपन एक रॉड की बात कर लेते हैं, किसकी बात कर लेते हैं, रॉड की। तो रॉड के बारे में हमने अभी थोड़ी देर पहले पढ़ाई की थी कि नहीं की थी? अरे अपन ने मिलजुल के की थी, आपने ही हमको पढ़ाया था, आपने ही हमको पढ़ाया था कि एक ये रॉड है, क्या है बच्चा, ये रॉड है, और हमने जड़त्व आघूर्ण ज्ञात कर लिया था बच्चा इसका, इस अक्ष के परितः, इस अक्ष के परितः जड़त्व आघूर्ण अपन ने ज्ञात कर लिया, ठीक है। और अब हम आपसे कहते हैं, आपका सवाल ये है कि आप जड़त्व आघूर्ण ज्ञात करो इस अक्ष के परितः जो कि कहां से गुजर रही है, द्रव्यमान केंद्र से। ए अक्ष कहां से गुजर रही है बच्चा, द्रव्यमान केंद्र से गुजर रही है, ठीक है। ए अक्ष अपनी जो नई वाली अक्ष हुआ करती थी वो है, इसको अपन आई न्यू कह सकते हैं। अब नई अक्ष हमारे लिए पुरानी होगी, ये तो बस हम नाम दे रहे हैं आई न्यू, कुछ भी नाम दे सकते हो आप, I dash दे सकते हो। तो देखो इनके बीच की दूरी कितनी है, डी, मतलब अक्षों के बीच की दूरी कितनी है, डी, और डी दूरी वास्तव में किसके बराबर हो जाएगी, एल बाय टू के, जहां एल क्या है, छड़ की लंबाई, एल क्या है बरखुरदार, छड़ की लंबाई। तो आप ऐसे लिखोगे, यही लिखते हो ना, I new is equal to I C M plus M into D square. अब इस केस में बच्चा देखो हमें आई न्यू पता है, इस अक्ष के पड़ता जड़त्व आघूर्ण हमें पता था M L square by three हो गए है, कितना हो गए है, M L square by three. तो ये हो गया M L square by three plus I C M हमको पता नहीं है, अब तक अपन ने इसकी चर्चा नहीं की है, plus M into D square. तो एम और डी का मान कितना है, एल बाय टू का होल स्क्वायर। तो यहां से आई सी एम का मान अपन ज्ञात करेंगे तो ये हो गया M L square upon three minus M L square upon four. तो I C M is equal to कितना हुआ, M L square upon twelve, M L square upon twelve. बात समझ में आई बच्चों की नहीं आई? अरे हाँ ना बोलो भाइयों बहनों, ऐसे।
तो एक रॉड का उसके अक्ष के पर, रॉड का एक ऐसी अक्ष के परितः जो कि रॉड के केंद्र से गुजर रही है। कहां से गुजर रही है? रॉड के केंद्र से, और रॉड की लंबाई के लंबवत है, रॉड की लंबाई के लंबवत है अक्ष, और कहां से गुजर रही है? द्रव्यमान केंद्र से। तो उसका जड़त्व आघूर्ण होता है M L square by twelve. बच्चा ये भी आपको याद रखना है, ये भी क्या करना है? याद रखना है। तुझे याद, तुझे याद, याद रखना है बच्चा इसको, ठीक है। अब चलिए अपन बात कर लेते हैं लंबवत अक्ष की प्रमेय का। लंबवत अक्ष की प्रमेय बोले तो perpendicular axis theorem, perpendicular axis theorem, ठीक है। तो देखो यहां पर एक कथन लिखा हुआ, यह प्रमेय त्रिविमीय थ्री डी वस्तुओं के लिए मान्य नहीं है। इस प्रमेय का उपयोग थ्री डायमेंशनल ऑब्जेक्ट के लिए नहीं किया जा सकता। इसका उपयोग मेनली, मेनली टू डायमेंशनल के लिए किया जाता है, ठीक है। वन डायमेंशनल के लिए करना है कर लो, कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। तो त्रिविमीय, त्रिविमीय वस्तुएं कैसी हो गई बच्चा, कौन सी हुई? जैसे हमने कहा गोला, ठोस गोला, कोन, घन, घनाभ, तो त्रिविमीय वस्तुएं, उनमें इस प्रमेय का उपयोग नहीं किया जा सकता है, ठीक है। अब इस प्रमेय में मेन पॉइंट क्या है? मेन पॉइंट, इस प्रमेय में मेन पॉइंट्स कितनी है? अपनी तीन अक्ष होंगी। कितनी होंगी? तीन लंबवत, तीन एक दूसरे से लंबवत अक्ष होंगी, तीन लंबवत अक्ष होंगी, ठीक है। अब तीन म्यूचुअली परपेंडिकुलर, एक दूसरे पर लंबवत अक्ष में से दो अक्ष होंगी, दो अक्ष हैं इन तीन में से, तीन में से क्या होगा बच्चा? इन तीन में से क्या होगा? दो अक्ष हैं वस्तु के तल में होंगी, वस्तु के तल में होंगी, ठीक है, वस्तु के तल में होंगी। और जो अक्षें वस्तु के तल में होंगी उन्हीं के जड़त्व आघूर्ण को अपन जोड़ दिया करेंगे, इनके जड़त्व आघूर्ण को, आघूर्ण को जोड़ दिया करेंगे। इसका मतलब अभी आपको समझ में नहीं आया होगा, अभी मैं समझाता हूं, इसका मतलब समझाता हूं, ठीक है, अभी इसका मतलब समझाता हूं। देखो इसमें कितनी अक्ष होनी है? तीन। कितनी अक्ष होनी है? तीन। तो तीन अक्षों के जड़त्व आघूर्ण में संबंध क्या होता है? देखो यहां पर अपन ने तीन अक्ष लिए I X, I Y, I Z, ठीक है। तो हमने क्या लिखा है कि I Z बराबर I X plus I Y, मैं उसको और बड़ा बड़ा लिख देते हैं, I Z बराबर I X plus I Y, तो क्या ये ज़रूरी है हमेशा कि जो एक्स अक्ष है और वाई अक्ष है उन्हीं के जड़त्व आघूर्ण को जोड़ा जाए और वो जेड के बराबर हो? तो हम कहेंगे ना ना, ऐसा ज़रूरी नहीं है। हमें क्या देखना है, तीन अक्ष हैं, तीन अक्ष में से कोई भी दो अक्ष कहाँ होंगी, वस्तु के तल में होंगी, वस्तु के तल में होंगी, ठीक है। जो अक्ष वस्तु के तल में है उनको हमें जोड़ना है, उन अक्ष के जड़त्व आघूर्ण को हमें जोड़ना है। इसका मतलब ये हुआ जब हम यहाँ पर जड़त्व आघूर्ण ऐसा लिखे I X plus I Y, इसका मतलब यहाँ पर ये हुआ कि एक्स व वाई अक्ष, एक्स व वाई अक्ष वस्तु के तल में है, तल में है, और जो जेड अक्ष है वो वस्तु के तल के लंबवत है। ऑब्वियसली तीनों अक्ष हैं लंबवत हैं, तीनों लंबवत हैं, तो दो तो वस्तु के तल में हो गई, तो तीसरी जो बची तो तीसरी वस्तु के तल के लंबवत होगी बच्चा। तीसरी अक्ष कहाँ होगी, वस्तु के तल के लंबवत। दो वस्तु के तल में है और तीसरी कहाँ होगी, वस्तु के तल के लंबवत, ठीक है। अब देखो ये वाली कहानी आपको अगले एग्जाम्पल में और क्लियर होगी, और, और क्लियर होगी बच्चा। जैसे इधर ध्यान दो, हम ऐसे भी लिख सकते हैं कि आई वाई बराबर I X plus I Z, I X plus I Z. ये कब लिखेंगे, कब लिखेंगे? तो ये हम तब लिखेंगे जब एक्स व जेड अक्ष वस्तु के तल में हो, वस्तु के तल में हो, और जो वाई अक्ष है, ये वाई अक्ष है, ये वाई अक्ष वस्तु के तल के लंबवत हो, वस्तु के तल के लंबवत हो, तब ऐसा करेंगे बच्चा। तो देखिए बच्चों सीन क्या है यहां पर, ला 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 ऐसा। तो ध्यान दीजिए, मान लीजिए हमने कहा कि कोई ऐसा वस्तु है, कैसा वस्तु है, इस प्रकार से अपनी कोई वस्तु है, ठीक है। तो अब बताओ ये वस्तु किस तल में है, ये वस्तु बताओ किस तल में है। तो आप कहेंगे देखो इधर वाली अक्ष होती है कौन सी, इधर वाली अक्ष होती है जेड, ये जेड अक्ष होगी और ये वाई अक्ष होगी, ये कौन सी वाई अक्ष होगी, वाई अक्ष। तो अब बताओ जो वस्तु है वो किस तल में है, तो हम कहेंगे वस्तु वाई और जेड तल में है। अब इसके लंबवत अक्ष कौन सी बची, तो हमने कहा इसके लंबवत अक्ष बची है एक्स, एक्स। देखो जो एक्स अक्ष होगी वो वाई के भी लंबवत होगी और जेड के भी लंबवत होगी। तो बताओ किन दो अक्षों के प्रति जड़त्व आघूर्ण जोड़ा जाएगा, जोड़ा जाएगा। तो हम कहेंगे वस्तु के तल में, वस्तु के तल में कौन सी दो अक्ष हैं, तो आप कहेंगे वाई तथा जेड। तो यहां पर अपन क्या करेंगे, I Y plus I Z करेंगे और ये बराबर होगा किसके, तीसरी अक्ष जो कि वस्तु के तल के लंबवत है, इस प्रकार से। समझ गया बेटा बात को, ठीक है। तो अपन को क्या करना है, दो को जोड़ना है, तीसरे को बराबर करना है, तीनों अक्ष एक दूसरे के लंबवत है, लेकिन ध्यान देना कि जोड़ना किन को है, उन दो को जोड़ना है जिन जो वस्तु के तल में है, उन दो को जोड़ना है जो अक्ष वस्तु के तल में है, ठीक है। मान लीजिए हमारे पास कुछ ऐसी भी कहानी होती, कैसी, मैं बनाता हूं, मैं बनाता हूं, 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 बनाता हूं, हूं, ऐसी वस्तु होती। आ हा हा, नहीं तुम मत आओ, तुम ही आ जाओ। ऐसा सिंपल वाला तल होता, सिंपल वाला तल होता है ऐसा। अब बताओ कौन सी अक्ष कहाँ है, तो आप कहेंगे ये तो हमारी एक्स अक्ष हो गई है और ये हमारी कौन सी अक्ष हो गई है बच्चा, ये हमारी वाई अक्ष हो गई है, वाई अक्ष हो गई। हम कहा तीसरी अक्ष कहाँ है, तो आप कहेंगे sir ji sir ji sir ji sir ji तीसरी अक्ष ना इसके लंबवत होगी ऐसे। अरे तीसरी अक्ष कहाँ होगी बेटा, इस तल के लंबवत, और इस अक्ष को अपन क्या बोलेंगे, ये अपनी जेड अक्ष हो गई। तो बताओ कौन सी अक्ष है जो एक ही तल में है, तो एक्स और वाई अक्ष एक ही तल में है, वस्तु के तल में है, और इस तल के लंबवत कौन सी अक्ष है बच्चा, जेड अक्ष है। जेड अक्ष एक्स के भी लंबवत है और वाई के भी लंबवत है। तो यहाँ पर अपन एक्स आई एक्स और आई वाई को जोड़ेंगे क्योंकि वस्तु के तल के तल में ही है, एक्स अक्ष और वाई अक्ष वस्तु के तल में है, और इसको अपन बराबर कर देंगे किसके, I Z के, जो कि वस्तु के तल के लंबवत है बच्चा। बात क्लियर होगी मेरे हिसाब से, तो क्लियर है, thank you. अभी thank you very much की कहानी नहीं आई है, हम तो इस सवाल के लिए thank you कह रहे थे। अब देखो लंबवत प्रमेय की अक्ष के अनुप्रयोग, लंबवत अक्ष के प्रमेय के अनुप्रयोग। तो इसके अनुप्रयोग के लिए मैं अपने पास क्या करता हूं, एक एग्जांपल लेता हूं किसका, चलिए हमारे पास क्या है, एक डिस्क ले लेते हैं। क्या ले लेते हैं बच्चा, इसके नहीं, इसके नहीं भाई, डिस्क। ये हमारे पास एक डिस्क है, ठीक है, ध्यान देना। अब इस डिस्क के लिए अपन ने अक्ष बनाते हैं, बनाई है, तो अक्ष कहां बनाते हैं मैं बताता हूं। एक अक्ष इधर ले ली, दूसरी अक्ष इधर ले ली, ठीक है, दूसरी अक्ष इधर ले ली, ला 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 ला, ऐसे चलिए, दूसरी अक्ष अपन ने ऐसे ले ली, ठीक है। इसको हम बोले, इसको हमने बोला एक्स अक्ष और इसको बोला वाई अक्ष, इसको बोला वाई अक्ष, ठीक है। और तीसरी जो अक्ष होगी वो इसके तल के लंबवत होगी, तो अपन ने तीसरी अक्ष बच्चा यो वाली ले ली, ये आपकी तीसरी अक्ष हो गई जेड अक्ष।
ये तीसरी अक्ष हो गई जेड अक्ष, ठीक है। अब आप बताओ, पहले तो कथन लिखो प्रमेय का, कथन लिखो। तो आप लिखेंगे आई जेड बराबर होगा I X plus I Y के, क्योंकि एक्स और वाई जो अक्ष हैं वो वस्तु के तल में है और जेड इसके लंबवत है, जेड इसके लंबवत है। बात क्लियर है? अब देखो हमें पता है ऑलरेडी कि जो आई जेड है, आई जेड है, ठीक है, आई जेड मतलब वो अक्ष जो इसके तल के लंबवत है। अरे भाई ऐसा वाला जो इसके तल के लंबवत है, आई जेड अक्ष के परता जड़त्व आघूर्ण कितना होता है, M R square by two होता है, क्योंकि ये वस्तु अपन ने क्या ली है, एक डिस्क ली है। डिस्क बोले तो चकती, डिस्क बोले तो चकती, तो जड़त्व आघूर्ण कितना होता है, M R square by two होता है, ठीक है, आई जेड हमको पता है। अब सिमेट्री से, ठीक है, सममिति से, सममिति से हम ऐसा लिख सकते हैं कि आई एक्स और आई वाई बराबर होंगे। देखो जड़त्व आघूर्ण किस पर निर्भर करता है, सिर्फ द्रव्यमान और द्रव्यमान का वितरण अक्ष के सापेक्ष, अक्ष के सापेक्ष। अब आप हम ऐसी अक्ष लेते, ऐसी अक्ष लेते तो देखो इस अक्ष के सापेक्ष आधी डिस्क ऊपर है, आधी नीचे है, आधी ऊपर है और आधी नीचे है, ऐसा ही है ना बच्चा, ठीक है। और हम इस अक्ष को देखें, इस अक्ष को देखें तो इस अक्ष के लिए भी बेटा आधी डिस्क इधर है, आधी डिस्क इधर है, तो द्रव्यमान का वितरण सिमेट्रिकल है, एक जैसा है दोनों अक्ष के सापेक्ष। देखो देखो सममिति से हमने ये वाली अक्ष ली तो आधा द्रव्यमान नीचे आधा द्रव्यमान ऊपर, हमने ये वाली अक्ष ली तो आधा द्रव्यमान बस लेफ्ट और राइट हो गया, तो दिशा से तो कोई फर्क नहीं पड़ता ना। द्रव्यमान का वितरण दोनों ही अक्षों के सापेक्ष ऐसा है, सिमेट्रिकल है, सममिताकार है। तो सममिति से अपन क्या लिख सकते हैं, आई एक्स बराबर होगा किसके, आई वाई के। तो अब देखो आई जेड का मान कितना हो गया, M R square by two हो गया, और ये बराबर किसके होगा, I X plus I X कर दें, I X plus I X कर दें, तो यहां से टू आई एक्स बराबर कितना हो गया, M R square by two, और आई एक्स का मान कितना आ गया है बच्चा, M R square upon four. तो जो एक्स अक्ष के परितः पहले अपन को जड़त्व आघूर्ण पता नहीं था, अब हमें पता चल गया है, अब हमें पता चल गया है। और जितना जड़त्व आघूर्ण एक्स अक्ष के पड़ता होगा उतना ही जड़त्व आघूर्ण वाई अक्ष के भी पड़ता होगा, M R square by four, M R square by four, इस प्रकार से बच्चा, ठीक है। अब एक्स और वाई अक्ष का अगर हम आपको पहचान बताएं कि एक्स और वाई अक्ष कहां पर हैं, कैसे इनको नाम देंगे, अक्षों हम तुम्हें क्या नाम दूं, तो इन अक्षों का अपन नाम ऐसे देंगे कि जो एक्स अक्ष है वो द्रव्यमान केंद्र से गुजर रही है तथा इस चकती का व्यास है, तथा इस चकती का व्यास। वाई अक्ष के बारे में बोलें तो द्रव्यमान केंद्र से गुजर रही है और चकती का व्यास है, दोनों ही क्या है, चकती का व्यास है और दोनों ही अक्षें द्रव्यमान केंद्र से गुजर रही हैं, इसीलिए तो ये कहानी सममिताकार है। आई एक्स और आई वाई आपस में बराबर हैं, आई एक्स और आई वाई आपस में क्या है, बराबर है। तो इस प्रकार से इन प्रमेय का अनुप्रयोग होता है। तो ये अपन ने अनुप्रयोग देख लिया है किसका, लंबवत अक्ष की प्रमेय का बच्चों।
ठीक है, चलिए अपन कहानी को अब थोड़ा सा और आगे बढ़ाते हैं। तो बच्चों अब आगे बढ़ते हुए अपन चर्चा करेंगे बल आघूर्ण की। बल आघूर्ण को दुष्ट अंग्रेजों की भाषा में अपन क्या कहते हैं? टॉर्क। क्या कहते हैं बच्चा? टॉर्क। तो इसको एक बार पढ़ लो। किसी निश्चित बिंदु या घूर्णन अक्ष के पड़ता बल आघूर्ण निम्न प्रकार से परिभाषित किया जाता है। Torque is equal to R cross F, torque is equal to R cross F. लेकिन अपन इसको यूज ऐसे नहीं करेंगे, इसको समझिए और फिर हम ये वाला फॉर्मूला कहां से आया वो भी बताते हैं। ठीक है, तो अपन इसका उपयोग कैसे करेंगे, तो ऐसे लिखना हेडिंग, उपयोग के लिए सूत्र, उपयोग, उपयोग के लिए सूत्र। तो उपयोग के लिए सूत्र क्या होगा बच्चा, इधर ध्यान दो, किधर ध्यान है तुम्हारे, इधर ध्यान दो। तो अपन कहते हैं टॉर्क इज इक्वल टू बल गुणा, बल गुणा बल की रेखा, बल की रेखा तथा अक्ष या अक्ष या संदर्भ बिंदु, संदर्भ बिंदु के बीच की न्यूनतम दूरी, न्यूनतम दूरी। और न्यूनतम की जगह लंबवत लिख लो, ज्यादा बढ़िया रहेगा, लंबवत दूरी, लंबवत दूरी। ठीक है, तो कैसे याद रखना है इसको? बल, जो भी बल है, बल आघूर्ण कौन देगा बच्चा? बल। बल आघूर्ण क्या करता है? घुमाने का काम करता है, अभी चर्चा करेंगे। बल गुणा बल की रेखा तथा अक्ष या संदर्भ बिंदु के बीच की लंबवत दूरी। तो बल की रेखा क्या होती है बेटा? बल की रेखा वो रेखा जिसके अनुदिश बल लग रहा है, वो रेखा जिसके अनुदिश बल लग रहा है। जैसे हमने कहा कि बल मान लीजिए कहीं पर यहां पर लग रहा है, बल इधर लग रहा है ऐसे एफ, ठीक है। तो बल की रेखा क्या हो गई बच्चा? तो हम कहेंगे वो रेखा जो कि बल के अनुदिश है, इस रेखा को अपन क्या कहेंगे? बल की रेखा। और अच्छे से बना दे, अरे भाई ऐसे बना लो, इसको अपन क्या कहेंगे बच्चा? बल की रेखा। ये हो गई अपनी बल की रेखा, बल की रेखा, ठीक है। संदर्भ बिंदु ये अक्ष क्या हुआ बच्चा? जिस बिंदु के सापेक्ष, जिस बिंदु के सापेक्ष आप बल आघूर्ण का समीकरण लिख रहे हैं, बल आघूर्ण ज्ञात कर रहे हैं, उसको हम संदर्भ बिंदु कहते हैं या अक्ष कहते हैं, बरोबर, ठीक है। और इनके बीच की लंबवत दूरी, ठीक है। अब देखो बल आघूर्ण होता क्या है, तो पहले बल तो आप जानते हो, बल क्या करता है? स्थिति परिवर्तन की कोशिश करता है, चलाने की कोशिश करता है। तो जो फोर्स चलाता है या चला, जो राशि, जो राशि किसी वस्तु को चलाती है या चलाने की कोशिश करती है, उसको अपन क्या कहते हैं बच्चा? बल कहते हैं। बल आघूर्ण क्या हुआ? तो बल आघूर्ण बेटा जो काम चलने वाली गति में बल करता है वही काम घूमने वाली गति में बल आघूर्ण करता है। तो हम कहते हैं कोई बल आघूर्ण एक ऐसी भौतिक राशि है, एक ऐसी भौतिक राशि है जो कि किसी वस्तु को घुमाती है, घुमाने का प्रयास करती है, घुमाती है या घुमाने का प्रयास करती है, या हम ऐसे कह सकते हैं सिंपल भाषा में बल आघूर्ण एक ऐसी भौतिक राशि है जो कि वस्तु की घूर्णन अवस्था में परिवर्तन करती है या परिवर्तन करने का कोशिश करती है। अगर हमें किसी भी चीज को घुमाना है, जैसे पंखा घुमाना है, तो हमें बल आघूर्ण लगाना पड़ेगा, बल आघूर्ण लगाना पड़ेगा। कोई पहिया है तो अगर हमें उसे घुमाना है तो बल से नहीं घूमेगा, उस पर हमें बल आघूर्ण लगाना पड़ेगा। ऐसा बल लगाना पड़ेगा जो बल आघूर्ण दे। जैसे दरवाजा होता है, दरवाजा होता है तो दरवाजे को अगर हमें घुमाना है तो हमें बल की जरूरत नहीं, बल की जरूरत तो है ही, ऐसा बल की जरूरत होती है, ऐसे बल की जरूरत होती है जो कि बल आघूर्ण दे, जो कि बल आघूर्ण दे। अच्छा, दरवाजे को पकड़ के हम बाहर की तरफ खींचे, बाहर की तरफ खींचे तो हम बल तो लगा रहे हैं, दरवाजा घूमता है क्या? नहीं घूमता है, दरवाजा घूमता नहीं है। दरवाजे को हमें घुमाना है तो हमें इस दिशा में ऐसे बल लगाना होता है कि वो बल आघूर्ण दे, जिससे कि दरवाजा घूमे। ठीक है बच्चों, अब देखो इसको अपन लिखा कैसे करेंगे, इसको अपन लिखा कैसे करेंगे, जो मैंने अभी बात बोली है ना, तो जो सूत्र अभी बताया है तो इसका उपयोग कैसे करेंगे अपन वो समझते हैं। तो देखिए बच्चा, दर्शाए चित्र में एक दृढ़ वस्तु दर, एक दृढ़ वस्तु दर्शाई अक्ष के पर घूर्णन कर सकती है। इस वस्तु पर बल F द्वारा लगाया गया बल आघूर्ण कितना होगा, बल आघूर्ण कितना होगा या बल आघूर्ण निम्न होगा। तो देखो अक्ष हमारा ये है, ये क्या है हमारा अक्ष, इसको ही अपन क्या कह सकते हैं, इसको अक्ष कह लो, इस बिंदु के सापेक्ष निकाल रहे हैं, या इसको अपन क्या कह सकते हैं, संदर्भ बिंदु, संदर्भ बिंदु। ठीक है बच्चों, अब अपन क्या ज्ञात करेंगे, अब अपन ज्ञात करेंगे बल की रेखा, कि बल की रेखा कहाँ है। तो बल की रेखा बनाए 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 बनाए, आओ बनाते हैं। तो बल की रेखा इस रेखा के अनुदिश बल लग रहा है, तो ये हो गई अपनी बल की रेखा। अब अपन को क्या करना है, टॉर्क लिखना है। टॉर्क लिखना है किस बिंदु के सापेक्ष, इस बिंदु के सापेक्ष। तो टॉर्क बराबर हो गया, टॉर्क बराबर हो गया बल, बल कितना है बच्चा, एफ है, बल कितना है एफ। अब ध्यान देना, अब ध्यान देना, इसके बाद हमें क्या लिखना है, बल की रेखा तथा अक्ष के बीच की लंबवत दूरी, बल रेखा तथा अक्ष के बीच की लंबवत दूरी। ठीक है, तो बल की रेखा ये रही, बल की रेखा ये है, ये है बल की रेखा, बल की रेखा, और ये अपनी अक्ष है, तो इनके बीच की लंबवत दूरी बच्चा क्या हो जाएगी, इनके बीच की लंबवत दूरी यो हो जाएगी। ये लंबवत दूरी हो गई, मैं और रंग देता हूं इसको, ये लंबवत दूरी हो गई।
अब देखो आपको सवाल में ये वाली लंबाई कितनी दी गई है, ये वाली लंबाई दी गई है आर, ये वाली लंबाई कितनी दी गई है आर। अब ये आर है, अब देखो अगर ये वाला कोण थीटा है तो ये वाला कोण भी थीटा होगा, ये वाला कोण भी थीटा होगा। अब हमें ये दूरी निकालना है, मान लीजिए दूरी हमने कितनी मान ली ए, कितनी मान ली ए, तो अपन ऐसे लिख देंगे एफ इंटू ए, टॉर्क क्या लिख देंगे बच्चा एफ इंटू ए, और ए का अगर हम मान ज्ञात करने जाएं तो देखो ए का मान कितना हो जाएगा, तो हम साइन थीटा बराबर लिखेंगे तो वो होता है लंब बटे कर्ण। तो इस त्रिभुज में आप ध्यान दें, मैं रंग देता हूं इस त्रिभुज को, इस रंगे हुए त्रिभुज पर आप ध्यान दें तो ए का मान आप यहां से निकाल सकते हैं, साइन थीटा बराबर हो जाएगा ए अपॉन आर, तो ए का मान कितना आ गया आर साइन थीटा, ए का मान कितना हो गया आर साइन थीटा। तो बस हमें ए का मान मिल गया है आर और थीटा के पदों में, और इन्हीं पदों में हमें इनको लिखना पड़ेगा क्योंकि आपको आर दिया था, ये आर दिया था और थीटा दिया था। तो लिखें बच्चों, तो टॉर्क इज इक्वल टू कितना हो गया F into R sine theta, F into R sine theta, और इसको हम ऐसे लिख सकते हैं R F sine theta, R F sine theta. तो यहां पर जो टॉर्क होगा, टॉर्क सदिश इज इक्वल टू क्या हो जाएगा आर सदिश क्रॉस एफ सदिश, एफ सदिश, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको ध्यान देना, कई बार ये कंफ्यूजन हो जाता है लोगों को कि यहां से अपन ऐसे भी लिख सकते हैं F cross R, F cross R, तो कई बार ऑप्शन में ऐसा दिया होता है, होता है कि टॉर्क हो, होता है एफ क्रॉस आर, तो एफ क्रॉस आर टॉर्क नहीं होता है, ये वाला चीज गलत है। टॉर्क क्या होता है R cross F, F cross R नहीं, आर क्रॉस एफ, तो ध्यान रखना ये वाला चीज बच्चा सही है, ठीक है। तो पिछले पन्ने पर जो अपन चर्चा कर रहे थे टॉर्क बराबर आर क्रॉस एफ, तो वो कैसे आ गया, बात समझ में आई? बिल्कुल आई, ठीक है, इस प्रकार से आ गया, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, ये वाला चीज गलत है, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, ये वाला चीज क्या है गलत। अब बात आती है दिशा की, ठीक है। तो देखो टॉर्क एक सदिश राशि है, सदिश राशि है, तो घूमने में अपन दिशाओं की बात करते हैं तो घूमने के दो सेंस होते हैं, एक क्लॉकवाइज और एक एंटी क्लॉकवाइज, एक घड़ी की दिशा में और एक घड़ी की विपरीत दिशा में, एक घड़ी की दिशा में और दूसरा घड़ी की विपरीत दिशा में, ठीक है। तो अब इस, इसका डायरेक्शन कि किस सेंस में टॉर्क होगा, किस दिशा में टॉर्क होगा, उसके लिए आप क्या करेंगे, अक्ष पर, अक्ष पर अपने दाएं हाथ की हथेली रखेंगे। अक्ष पर क्या करेंगे, अपने दाएं हाथ की हथेली रखेंगे और उंगलियों को इस तरह, इस तरीके से घुमाएंगे कि जो आपके नाखून हो, आपके नाखून है बच्चा, वो बल के स्पर्शीय हो, मतलब बल की दिशा में हो। कहां हो, बल की दिशा में। तो अपना अक्ष देखो इस साइड है, अक्ष कहां इस साइड, तो मैंने यहां पर इस, तर, इस प्रकार से हथेली रखी, इस प्रकार से हथेली रखी। अब मैं उंगलियां घुमाए, उंगलियां घुमाए तो देखो ये बल के विपरीत जा रही है कि नहीं जा रही है। बल कहां है, इधर है, बल कहां है, इधर है। और मैं उंगलियों को अगर ऐसे घुमाया तो उंगलियां बल के विपरीत घूम रही हैं, तो ये तो गलत दिशा हो जाएगी। ये क्या हो जाएगी, गलत दिशा, क्योंकि हमें उंगलियों को ऐसे घुमाना है कि आपके नाखून है वो बल की दिशा में रहे, नाखून बल की दिशा में घूमे, बल से स्पर्शीय हो।
तो अगर मैं हाथ को ऐसे रखूं, पहले ऐसे रखा था हाथ, अब मैं ऐसे भी तो रख सकता हूं, ऐसे रखा और मैंने उंगलियां घुमाई घुमाई घुमाई, तो अब देखो नाखून बल के स्पर्शी हो रहा है, तो ये वाली दिशा सही है। ये वाली दिशा कैसी है बच्चा? सही है। तो ये वाली दिशा कौन सी बताओ, उंगलियां किस सेंस में घूम रही हैं? तो उंगलियां ऐसे घूम रही हैं, तो अभी जो दिशा हुआ, जो सेंस हुआ वो एंटी क्लॉकवाइज सेंस हुआ। तो अभी जो सेंस होगा टॉर्क का वो होगा anti clockwise sense, anti clockwise sense. या देखने का और छोटा बिल्कुल सिंपल सा तरीका, कॉमन सेंस वाला, कॉमन सेंस वाला। ए है अक्ष, ए है अक्ष, अगर हम किसी चीज को पकड़ के ऐसे खींचें, बल इधर लग रहा है ना, तो किसी चीज को पकड़ के अक्ष हम ऐसे खींचेंगे तो ये ऐसे घूम जाएगी ना ऑब्जेक्ट, कैसे घूम जाएगी? ऐसे, घड़ी की विपरीत दिशा में। बात समझ आई कि नहीं आई बच्चा? ऐसे तो हम किसी चीज को यहां से, ये अक्ष है, घूम यहां से सकती है वस्तु, वस्तु कहां से घूम सकती है? यहां से, और हम इसको पकड़ के ऐसे खींच रहे हैं तो ये नीचे की तरफ थोड़ी ना घूमेगी, एंटी क्लॉकवाइज घूमेगी क्या? नहीं। कैसे घूमेगी? ये अक्ष है, पकड़ के ऐसे खींच रहे हैं, तो सोचो जरा मन में, मन में सोचो, फीलिंग लाओ कि ये कहां जाएगी वस्तु, ऊपर की तरफ जाएगी, ऊपर जाएगी तो सेंस कौन सा हुआ? एंटी क्लॉकवाइज सेंस हुआ, ठीक है। अब ये तो सेंस की बात हो गई, किसकी बात हो गई? सेंस की। अब हम बात कर लेते हैं दिशा की। तो दिशा आपको वैसे अंगूठा बताता है। दिशा की जब अपन बात करते हैं तो I cap, J cap, K cap की चर्चा करते हैं। अगर उंगलियां ऐसे घूम रही हैं, ऐसे ऐसे घूम रही हैं उंगलियां, ऐसे घुमाई तो अंगूठा कहाँ है? अंदर, अंगूठा कहाँ है? अंदर, तो दिशा कहाँ होगी बच्चा? Minus K cap, minus Z में, माइनस जेड में। और अगर अपन ने उंगलियां ऐसे घुमाई, ऐसे घुमाई, ऐसे ऐसे घूम रही उंगलियां, तो बताओ अंगूठा कहाँ है? बाहर, अंगूठा बाहर है तो दिशा क्या होगी? प्लस जे कैप। तो बेसिकली जो I cap, J cap, K cap वाली दिशा है वो कौन बताता है? अंगूठा। और उंगलियां क्या बता देती हैं? सेंस। तो सेंस हो गया एंटी क्लॉकवाइज, या अगर अपन डायरेक्शन में लिखें I cap, J cap, K cap में, तो क्या हो गया? के कैप, क्योंकि यहां से अपन ने उंगलियों को ऐसे घुमाया था, ये, ये वस्तु ऐसे घूमती, ऐसे घूमती, तो अंगूठा कहां होता बच्चा? बाहर की ओर, अंगूठा होता बाहर की ओर। समझे बच्चों? चलिए अपन कहानी को थोड़ा सा आगे बढ़ाते हैं। अब कहानी को आगे बढ़ाते हुए अपन चर्चा करते हैं कि वह बल जो कि बल आघूर्ण नहीं दे सकते, ऐसे बल जो कि बल आघूर्ण नहीं दे सकते। तो अपन ने क्या किया बच्चा, यहां पर एक बल लगाया F2 और एक बल लगाया यहां पर F1। तो एक एक करके इस बिंदु के सापेक्ष इसको नाम दे देते हैं हम O, O बिंदु के सापेक्ष टॉर्क लिखते हैं। तो टॉर्क किस बिंदु के सापेक्ष? O बिंदु के सापेक्ष। तो कितने बल हैं? दो बल हैं, तो हम एक एक करके दोनों का ही टॉर्क लिखेंगे, दोनों के कारण ही टॉर्क लिखेंगे। तो पहला बल कितना है? F2 है। तो F2 गुणा संदर्भ बिंदु, या हम कहें अक्ष से लंबवत दूरी। तो ये जो बल है ये अक्ष पे ही लग रहा है, ये बल कहाँ लग रहा है? अक्ष पर ही लग रहा है। ये बल अक्ष पर लग रहा है, तो बताओ अक्ष से इसकी लंबवत दूरी कितनी हुई? तो आप कहेंगे सर शानदार जीरो। कितनी हुई? शानदार जीरो। दूसरा, दूसरा फोर्स आ, कितना है? तो दूसरा फोर्स अपन लिखेंगे, फोर्स है F1, बल कितना है बच्चा? F1, ठीक है, बल कितना है? F1, ठीक है।
बल है F1। अब हमें देखना है बल की रेखा और अक्ष के बीच लंबवत दूरी। तो यहाँ पर अपन बल की रेखा अगर खींचने जाएं तो ये बल है, तो ये बल की रेखा हो गई, ये क्या होगी, बल की रेखा। चाहो तो मैं लिख भी देता हूं, ये बल की रेखा है, जिसे अंग्रेजों की भाषा में अपन क्या कहते हैं, line of force, line of force. तो देखो बल की रेखा अक्ष से ही गुजर गई ना, बल की रेखा कहां से गुजर गई, अक्ष से। तो बताओ अक्ष और बल की रेखा के बीच की लंबवत दूरी कितनी है, तो वो भी कितनी हुई, जीरो हुई। तो इन दोनों बलों के कारण जो इन टॉर्क आए हैं वो कितने आए हैं, जीरो जीरो आए हैं, इसीलिए नेट टॉर्क कितना हो गया, जीरो हो गया। तो हम कहेंगे ऐसे बल जो कि जिनकी बल की रेखा अक्ष से गुजर जाए, ऐसे बल जिनकी बल की रेखा अक्ष से ही गुजर जाए, तो वो बल बल आघूर्ण नहीं देगा। क्यों नहीं देगा, देखो अपन ने देख ली, इसकी बल की रेखा कहां से गुजर गई है, अक्ष से ही गुजर गई है, तो बल आघूर्ण कितना हो गया, जीरो, क्योंकि लंबवत दूरी शून्य हो गई। अब इसके बल की रेखा देखो, ये तो बल की रेखा की यहां जरूरत ही नहीं है, क्योंकि बल खुद ही कहां लग रहा है, अक्ष पर लग रहा है, कहां लग रहा है, अक्ष पर लग रहा है। और इसकी अगर आप बल की रेखा बनाना भी चाहो, आपका मन करे बल की रेखा बनाने का, तो ये रही बल की रेखा, और बल की रेखा कहां से गुजर रही है, बल की रेखा यहां पर भी अक्ष से ही गुजर रही है, तो लंबवत दूरी कितनी, जीरो। तो F2 अक्ष पर ही लग रहा है, तो बल आघूर्ण शून्य। ये अक्ष पर नहीं लग रहा है F1, लेकिन इसकी बल की रेखा अक्ष से गुजर रही है, तो ये भी टॉर्क नहीं दे पाएंगे। इसके द्वारा दिया गया टॉर्क भी कितना होगा बच्चा, शून्य होगा। ठीक है बच्चों, चलिए अब अपन कहानी को थोड़ा सा आगे बढ़ाते हैं। क्या करते हैं बच्चा, कहानी को थोड़ा सा आगे बढ़ाते हैं। इस स्लाइड में ये बात गलती से पता नहीं कौन लिख गया है, मैंने तो नहीं लिखी थी, अपने आप ही बच्चा कोई जादू कर गया है। ठीक है, जड़त्व आघूर्ण हम पहले पढ़ चुके हैं। अब बात होती है निकाय की साम्यावस्था की बात करते हैं। किसकी बात करते हैं बच्चा, किसी भी निकाय की, किसी भी निकाय या वस्तु की साम्यावस्था, साम्यावस्था। तो किसी वस्तु या निकाय की साम्यावस्था, तो साम्यावस्था दो प्रकार की होती है, एक चलने वाली और एक घूमने वाली। इससे पहले हम साम्यावस्था कहते थे तो हमने घूमने वाली गति पढ़ी नहीं थी, तो हम कौन सी साम्यावस्था लेके चलते थे, सिर्फ चलने वाली, जिसे हम कहते हैं ट्रांसलेटरी साम्यावस्था या स्थानांतरण, स्थानांतरण गति की साम्यावस्था। और स्थानांतरण गति की साम्यावस्था, स्थानांतरण गति के लिए जिम्मेदार कौन होता है, फोर्स। कौन होता है, फोर्स। तो हम कहते हैं कि स्थानांतरण गति में नेट फोर्स कितना होना चाहिए, जीरो। ये हम पहले चर्चा कर चुके हैं। अब हम घूर्णन की भी चर्चा करेंगे, क्योंकि हम घूर्णन गति भी अब पढ़ रहे हैं। तो हम कहेंगे अगर कोई वस्तु साम्यावस्था में, साम्यावस्था में, तो वो दोनों प्रकार की साम्यावस्थाओं में होगी। कौन कौन सी दोनों प्रकार की, एक चलने वाली साम्यावस्था और दूसरा घूमने वाली साम्यावस्था। अगर कोई वस्तु चलने वाली साम्यावस्था में है, चलने वाली साम्यावस्था, साम्यावस्था। तो इसका मतलब हुआ एफ नेट बराबर होना चाहिए जीरो। बोलो मेरे हीरो, एफ नेट बराबर कितना होना चाहिए? जीरो। अब हम कहते हैं कि कोई वस्तु घूमने वाली साम्यावस्था में, घूमने वाली साम्यावस्था, साम्यावस्था, तो घुमाने का काम कौन करता है? टॉर्क। अगर हम कहेंगे कोई बच्चों कोई वस्तु, बच्चों नहीं, कोई वस्तु रोटेशनल इक्विलिब्रियम में है तो उस पर टॉ नेट बराबर कितना हो जाएगा? नेट टॉर्क बराबर कितना हो जाएगा बच्चों? जीरो हो जाएगा। ठीक है, चलिए, तो यही बात यहां पर लिखी हुई है। यदि कोई वस्तु, यदि कोई निकाय साम्यावस्था में है तो उस पर परिणामी बल, परिणामी बल तथा बल आघूर्ण शून्य होना चाहिए। परिणामी बल और परिणामी बल आघूर्ण दोनों ही शून्य होना चाहिए निकाय साम्यावस्था में। इसका मतलब वो स्थानांतरण और घूर्णन दोनों ही साम्यावस्था में है। परिणामी बल शून्य कर दिया तो कौन सी इक्विलिब्रियम हो गई? ट्रांसलेटरी इक्विलिब्रियम बोले तो चलने वाला, चलने वाला साम्यावस्था। और नेट बल आघूर्ण शून्य कर दिया है, नेट बल आघूर्ण शून्य कर दिया है तो कौन सी साम्यावस्था हो गई बच्चा? घूर्णन वाली साम्यावस्था। बात क्लियर है? क्लियर होनी चाहिए कि साम्यावस्था का मतलब चलने वाली भी साम्यावस्था, घूमने वाली भी साम्यावस्था। तो चलने वाली साम्यावस्था के लिए एफ नेट बराबर जीरो और घूमने वाली साम्यावस्था के लिए नेट टॉर्क बराबर जीरो बच्चों। ठीक है, अब आइए इस पॉइंट के अपन एप्लीकेशन देखते हैं। क्या देखते हैं? एप्लीकेशन। तो एक सवाल है अपना, एग्जाम्पल। इसमें कहा गया है दिए गए चित्र में क्षण साम्यावस्था में है, क्षण पर लगने वाला अभिलंब बल ज्ञात कीजिए, अभिलंब बल ज्ञात कीजिए। तो देखो क्षण साम्यावस्था में इसका मतलब दोनों प्रकार की साम्यावस्था, दोनों दोनों प्रकार की साम्यावस्था, एक चलने वाली साम्यावस्था और दूसरी घूमने वाली भी साम्यावस्था। तो सबसे पहले तो अपन चलने वाली साम्यावस्था की बात करते हैं। तो चलने वाली साम्यावस्था के लिए नेट फोर्स बराबर कितना होना चाहिए? जीरो। तो सबसे पहले चलने वाली साम्यावस्था, साम्यावस्था, तो चलने वाली साम्यावस्था के लिए बच्चा अपन क्या कहेंगे? एफ नेट बराबर जीरो होना चाहिए। इसकी चर्चा हम पहले भी कर चुके हैं। तो यहाँ बल कौन से लगेंगे? तो रॉड की कुल लंबाई कितनी है बच्चा? एल है। तो यहाँ रॉड का केंद्र होगा, रॉड का केंद्र पर क्या लगेगा? द्रव्यमान केंद्र पर लगेगा रॉड का भार एमजी। रॉड है तो उसका कुछ ना कुछ द्रव्यमान होगा, तो रॉड का द्रव्यमान कितना है बच्चा? एम है, तो भार कितना हुआ? एमजी हुआ।
केंद्र पर लगेगा, द्रव्यमान केंद्र पर रॉड। अब इसके अलावा और कौन कौन से बल लगेंगे, तो हमने कहा यहाँ पर ये दो सपोर्ट हैं, ये दो सपोर्ट हैं, इन पर रॉड रखी हुई है, इन पर रॉड रखी हुई है, तो यहाँ पर एक अभिलंब बल लगेगा N1 और यहाँ पर भी एक अभिलंब बल लगेगा, इसका मान कितना होगा बच्चा, N2, N2। तो अगर ये चलने वाली साम्यावस्था में तो आप कहेंगे नेट बल बराबर जीरो, और नेट बल बराबर जीरो के लिए आप सिंपल से बात लिख देंगे, ऊपर वाले बल बराबर नीचे वाले बल, ऊपर दो बल है N1 N2, तो ऊपर वाले बल कितने हो गए N1 plus N2 और नीचे एक ही बल है mg, तो N1 plus N2 बराबर mg। ये पहला समीकरण होगा ट्रांसलेटरी इक्विलिब्रियम का, चलने वाली साम्यावस्था का। अब ये वस्तु घूर्णन साम्यावस्था में भी है, तो घूर्णन साम्यावस्था के लिए अपन क्या करेंगे, घूर्णन साम्यावस्था, साम्यावस्था बोले तो इक्विलिब्रियम, शॉर्ट में लिख दिया मैंने। तो किसी भी बिंदु से आप टॉर्क निकालो और नेट टॉर्क कितना होना चाहिए, जीरो। नेट टॉर्क कितना होना चाहिए, जीरो। अपन यही कहते हैं घूर्णन साम्यावस्था के लिए कि tau net is equal to zero होना चाहिए। अब देखो हम इस बिंदु के सापेक्ष ही निकाल लेते हैं, आप किसी के भी सापेक्ष निकाल सकते हो। हमने कहा यो बिंदु कौन सा है, ओ, तो हम ओ बिंदु के सापेक्ष टॉर्क लिखते हैं, ओ बिंदु अपना संदर्भ बिंदु हो गया। तो torque with respect to point O, बिंदु ओ के सापेक्ष, तो बताओ N1 फोर्स टॉर्क देगा क्या, तो फोर्स कितना है N1। अब बताओ N1 इसी बिंदु पर ही लग रहा है, तो लंबवत दूरी कितनी हो गई, जीरो हो गई, ठीक है। अब अगला बल है आपका mg, यहाँ प्लस आएगा या माइनस, हम आगे चर्चा करेंगे, ये जोड़ेंगे या घटेंगे हम आगे चर्चा करेंगे इसकी। समान दिशा में तो जोड़ेंगे, विपरीत दिशा में तो घटेंगे, सीधी सी बात है भाई। अब देखो mg, तो बल कितना है, mg है, mg है। अब बताओ इस बिंदु से mg के बल की रेखा, तो mg के बल की रेखा यही है, mg के बल की रेखा यही है। तो संदर्भ बिंदु और mg के बल की रेखा के बीच की न्यूनतम दूरी, लंबवत दूरी, लंबवत दूरी, ये दूरी कितनी हो जाएगी, जल्दी बोलो, ये एल बाय फोर हो जाएगी बच्चा। क्यों, कुल लंबाई कितनी है एल, ये वाली लंबाई कितनी हुई एल बाय टू हुई, ये एल बाय फोर है तो ये वाली लंबाई भी कितनी हुई बच्चा, एल बाय फोर हुई। तो एम जी इंटू क्या लिखेंगे अपन, एल बाय फोर लिखेंगे। अब उसके बाद यहां पर देखो ये बल कितना है, एन टू है, बल कितना है बच्चा, एन टू, अगला बल एन टू है। अब एन टू की बल की रेखा, एन टू की बल की रेखा कहाँ है, तो एन टू की बल की रेखा बच्चा ये हो रही, ये एन टू की बल की रेखा है। तो अब बताओ संदर्भ बिंदु से एन टू की जो बल की रेखा है उससे लंबवत दूरी कितनी है, ये संदर्भ बिंदु है, ये एन टू के बल की रेखा है, तो एन टू के बल की रेखा और संदर्भ बीच, संदर्भ बिंदु के बीच की न्यूनतम या हम कहें लंबवत दूरी, लंबवत दूरी कितनी हुई, तो यहां से लेके यहां तक की दूरी, तो यहां से यहां तक की दूरी ये हो गया एल बाय टू और ये हो गया एल बाय फोर, तो L by two plus L by four जोड़ के देख लेना बच्चा, जोड़ के देख लो, नहीं आता है जोड़ना तो कॉपी पेन में लिख लो, L by two plus L by four, ये आ जाएगा बच्चा थ्री एल बाय फोर।
समझे बरखुरदार? अब अपन बात करेंगे कि हम इनको जोड़ें या घटाएं, ये तो भाई साहब जीरो ही हो गए, ये कितने हो गए? जीरो। तो जोड़ने या घटाने के लिए अपन सेंस देखेंगे, क्या देखेंगे बरखुरदार? सेंस। तो देखो ये संदर्भ बिंदु है, mg अगर इसको खींचता तो पहले हम mg का सेंस देख रहे हैं, ये संदर्भ बिंदु है, mg इधर नीचे खींचता तो mg इसको कहां घुमाने की कोशिश कर रहा है, क्लॉकवाइज घुमा देता। अरे सोचो सोचो, ये संदर्भ बिंदु है तो बताओ mg इसको ऊपर घुमाएगा क्या? ऊपर घुमाएगा क्या? नहीं, कहां घुमाएगा? mg कहां लग रहा है? नीचे, तो ये रॉड को नीचे की तरफ खींचेगा, और अगर ये घूमने के लिए फ्री होती रॉड तो ऐसे घूम जाती। और ये सेंस कौन सा हुआ बच्चा? क्लॉकवाइज। कौन सा सेंस हुआ? क्लॉकवाइज। N2 की बात करते हैं, N2 इसको कैसे घुमाएगा? N2 कहां लग रहा है? ऊपर, ये संदर्भ बिंदु है, तो देखो N2 इधर लग रहा है ना, तो हम इसको खींचे ऊपर, N2 कहां खींच रहा है? ऊपर, तो इसको ऊपर खींचते तो ये ऐसे घूमता ना, कैसे घूमता है? ऐसे, बोले तो आंटी क्लॉकवाइज, आंटी नहीं एंटी, आंटी होंगी तो पुलिस बुला लेंगी बेटा, तो एंटी क्लॉकवाइज ऐसा, एंटी क्लॉकवाइज। तो अब देखो दोनों ही टॉर्क विपरीत सेंस में, विपरीत सेंस में, तो आप क्या करेंगे, अगर क्लॉकवाइज वाला सेंस धन का लिया तो एंटी क्लॉकवाइज वाला ऋण का, एंटी क्लॉकवाइज वाला धन का लिया तो क्लॉकवाइज वाला ऋण का। तो चलिए हमने ये वाला धन का ले लिया तो ये वाला हो गया ऋण का। ये अपना टॉर्क का समीकरण मिल गया, और नेट टॉर्क बराबर कितना होना चाहिए? जीरो, इसलिए अपन इसको क्या कर देते हैं? जीरो। तो चलिए आइए इन समीकरणों को अपन हल कर लेते हैं। तो हल करने अगले पन्ने पर चलते हैं। तो M G into L by four minus N two into three L by four बराबर जीरो। तो यहां से आप लिखेंगे M G into L by four is equal to N two is equal to N two into three L by four. मैं अंग्रेजी में बोल रही हूं। तो L से L गया, 4 से 4 गया, N2 का मान आ गया N2 बराबर M G upon three, M G upon three. N two का मान मिल गया। अब N2 का मान अपन समीकरण एक में रख देंगे। समीकरण कितना था? N one plus N two बराबर एम जी था, तो N one plus N two का मान कितना है? एम जी बाय थ्री है, is equal to M G है। तो एन वन का मान कितना आ गया? M G minus M G upon three. तो एन वन का मान कितना आ गया? Two M G upon three आ गया। बात क्लियर है? तो आपको एन वन और एन टू दोनों के ही मान प्राप्त हो गए। तो इस प्रकार से अपन टॉर्क का समीकरण बनाया करेंगे बच्चों। क्या बनाएंगे? टॉर्क का समीकरण। ठीक है, अब देखो हम थोड़ी सी कहानी को आगे बढ़ाते हैं और कहानी को आगे बढ़ाते हुए अपन चर्चा करते हैं कि घूर्णन गति में, घूर्णन गति में न्यूटन की गति का सेकंड लॉ, सेकंड नियम, दूसरा नियम। तो देखो रेखीय गति के लिए क्या होता था, तो अपन कहते थे बल बराबर कितना हो गया था, डीपी अपॉन डीटी हो गया था, बल बराबर डीपी अपॉन डीटी। तो यहां पर क्या हो जाएगा, बल का काम कौन करता है, टॉर्क, तो टॉर्क बराबर हो गया D L upon D T, D L upon D T, जहां पर एल बराबर होगा आई इंटू ओमेगा। देखो यहां पर पी बराबर क्या होता था, यहां पर पी बराबर होता था एम इंटू we, इसको अपन क्या कहते थे बच्चा, रेखीय संवेग, रेखीय संवेग कहते थे ना। तो यहां पर L बराबर आई ओमेगा, M की जगह कौन आ गया, I आ गया, V की जगह क्या आ गया, ओमेगा आ गया, और इस L को अपन क्या कहते हैं बच्चा, कोणीय संवेग, कोणीय संवेग, तो कोणीय संवेग। ठीक है बच्चों, चलिए अब अपन मान रख देते हैं। तो टॉर्क इज इक्वल टू कितना हो गया, इधर कितना आया I into omega upon D T, omega upon D T. अब यदि आई नियत है, यदि सुनना आई नियत है, आई नियत है तो हम आई को बाहर बुला सकते हैं, ये d omega upon D T आ गया, d omega upon D T आ गया। अब d omega upon D T क्या हुआ, तो हम कहेंगे ये कोणीय वेग के परिवर्तन की दर। तो जैसे वहां रेखीय वेग की परिवर्तन की दर d v upon D T, यहाँ d v upon D T क्या होता था बच्चा, जल्दी बोलो, ए होता था, रेखीय वेग के परिवर्तन की दर। तो यहाँ कोणीय वेग के परिवर्तन की दर का हो गया बच्चा, कोणीय त्वरण हो गया फा, कौन सा फा, अल्फा, अल्फा। तो टॉ इज इक्वल टू यहां पर आपको क्या मिल गया, आई अल्फा। ये अपने काम का सूत्र है, ये क्या है बच्चा, अपने काम का सूत्र है। समझे बात को कि नहीं समझे? सर समझ गए, सर समझ गए, ठीक है। अब आइए इस पर आधारित अपन एक उदाहरण देख लेते हैं। मान लीजिए हमारे पास एक रॉड बा है, काबा रॉड बा, ऐसे रॉड की लंबाई एल, द्रव्यमान एम, ठीक है, और रॉड को यहां पर अपन ने हिंज किया हुआ है, मतलब रॉड यहां पर घूम सकती है इस बिंदु के साथ। अब शुरुआत में अपन ने क्या किया था, यहां पर छत थी और छत से एक रस्सी की सहायता से अपन ने रॉड का ये सिरा बांध दिया था। छत था, छत से रस्सी की सहायता से अपन ने क्या किया था, रॉड के इस सिरे को बांधा हुआ था, बांधा हुआ था। अब देखो बल कौन कौन से लग रहे होंगे रॉड पर, तो द्रव्यमान केंद्र पर बल कौन सा लगेगा बच्चा, mg लगेगा, और ये रस्सी से बांधा हुआ है तो रस्सी में कौन सा तनाव आएगा, टी तनाव होगा, टी तनाव होगा। तो इनिशियली इधर तनाव कितना होगा बच्चा, टी होगा, ठीक है बच्चों, ऐसा ऐसा। अब सवाल ये है कि हम इस रस्सी को काट देते हैं, इस रस्सी को क्या करते हैं, तलवार लेके आते हैं, ये हम तलवार लेके आए और तलवार से रस्सियां काट दी। तो हम सवाल अपना ये है कि रस्सी को काटने के काटने के जस्ट बाद, काटने के जस्ट बाद रॉड का रॉड का कोणीय त्वरण ज्ञात कीजिए। कोणीय त्वरण ज्ञात करना है। तो शुरू करें बच्चा। तो जैसे ही हम इसको काटेंगे तो रॉड घूमना शुरू करेगी। बताओ कहां से घूमना शुरू करेगी रॉड? अरे यहां से, यहां से घूमने के लिए स्वतंत्र है। जैसे ही अपन इसको काटेंगे तो बताओ रॉड कहां आएगी? नीचे आएगी, रॉड नीचे आएगी। तो इस दिशा में घूमने लगेगा। मान लीजिए हमने कहा कोणीय त्वरण कितना है? अल्फा। कोणीय त्वरण कितना है? अल्फा। ठीक है, अब घुमाएगा कौन? टॉर्क घुमाएगा। घुमाएगा क्या? कौन? टॉर्क। तो टॉर्क अपन लिखते हैं with respect to point O, यही अपनी एक्सिस है, यहीं से रॉड घूम रही है, तो टॉर्क अपन लिखेंगे किससे? पॉइंट ओ से। तो जब हम इसको काट देंगे, काटने के बाद टेंशन कितना हो जाएगा? तो हम लिखेंगे कट करने के बाद, कट करने के बाद टेंशन जीरो हो गया बच्चा। ठीक है, तो अब फोर्स क्या बचा? सिर्फ mg बचा। तो mg कितना टॉर्क देगा? तो बल कितना है? mg। अब बल की रेखा, तो बल की रेखा कहां है बच्चा? बल की रेखा तो यही हो गई। ये क्या होगी भाई? ये बल की रेखा हो गई। तो बल की रेखा और mg के बीच की लंबवत दूरी कितनी हो गई बच्चा? तो ये दूरी एल बाई टू हो जाएगी बरखुरदार। तो mg into L by two क्या हो गया? टॉर्क हो गया। क्या हो गया बच्चा? टॉर्क। ठीक है, अब टॉर्क अपन ने लिख लिया। अब टॉर्क का मान हम क्या जानते हैं? टॉर्क बराबर होता है I into alpha is equal to M G into L by two. अब आई क्या है? जड़त्व आघूर्ण। अब देखो जड़त्व आघूर्ण क्यों अपन ने पढ़ा था, आई क्या है? जड़त्व आघूर्ण। अब जड़त्व आघूर्ण कहां से लिखेंगे? तो हम कहेंगे जहां से रॉड घूम रही है। रॉड कहां से घूम रही है? इस बिंदु ओ से। तो आपको जड़त्व आघूर्ण भी कहां से लिखना है? बिंदु ओ से ही। आपको पता है कि अलग अलग जगह से जड़त्व आघूर्ण अलग अलग आता है। यहां से आता था M L square by three, यहां से M L square by twelve. Rod कहां से घूम रही है? यहां से। तो हम जड़त्व आघूर्ण भी इसी बिंदु से ही लिखेंगे। और इस बिंदु के पड़ता जड़त्व आघूर्ण हम पढ़ चुके हैं, M L square by three होता है इंटू अल्फा, दो अल्फा मत समझ लेना, एक गुणा का चिन्ह है, into alpha is equal to M G into L by two. अब आओ मचाते हैं, क्या मचाओगे? काटा कूटा, एम से एम गया, एक एल से एक एल गया, और कुछ गया क्या? नहीं गया। तो इधर से बचा कितना है? L alpha upon three is equal to G by two. L alpha upon three is equal to G by two. तो अल्फा इज इक्वल टू कितना आ गया? Three G upon two L, three G upon two L. ये आपका रॉड के कट करने, आ, रस्सी के कट करने के जस्ट बाद कोणीय त्वरण आ गया, कितना आ गया? Three alpha, sorry three G upon two L, three G upon two L. ठीक है, तो अपन टॉर्क लिखना जानते थे, टॉर्क लिखना जानते थे, और फिर टॉर्क बराबर आई अल्फा होता है, ये अपन ने अभी अभी पढ़ा था न्यूटन के गति के दूसरे नियम से, जो हमने किसमें लगाया था? घूर्णन गति में, घूर्णन गति में। तो आई अल्फा लिख दिया, आई कितना हुआ? M L square by three हो गया, alpha torque M G by L two, काटा कूटा मचा ये आ गया। समझे बच्चों?
चलिए अब अपन कहानी को थोड़ा सा आगे बढ़ाते हैं, ठीक है। तो कहानी को आगे बढ़ाते हुए बच्चा अपन चलते हैं, कहाँ चलें? हम्म, हम एक दो होमवर्क दे दें आपको। ये आपका होमवर्क हो गया बच्चा, ये होमवर्क है, आप इसको सॉल्व करके आएंगे, ठीक है। ये भी आपका होमवर्क है, सॉल्व करने की कोशिश करना, सॉल्व करने की कोशिश करना बच्चा, ठीक। हो जाते हैं तो अच्छी बात है, नहीं होते हैं तो कोई बात नहीं है, अपन आगे पढ़ेंगे इनको। चलिए इसको भी सॉल्व करने का कोशिश करना, ये भी आपका होमवर्क है। ये भी क्या है आपका होमवर्क। आपको क्या करना है, वही टॉर्क लिखना है। तो टॉर्क बराबर क्या होगा, एफ इंटू डिस्टेंस। देखो इस चकती पर टॉर्क लग रहा है तो इधर से घूमेगी, अल्फा से, अल्फा से घूमेगी, तो टॉर्क बराबर कितना हो गया, फोर्स कितना है 20 न्यूटन, फोर्स कितना है बच्चा 20 न्यूटन। अब देखो फोर्स की रेखा, इस बल की रेखा ये रही, बल की रेखा और अक्ष के बीच की दूरी कितनी हो गई, आर हो गई, तो 20 इंटू आर लिखोगे आप। बल कितना है 20, 20 इंटू आर, बरोबर। अब इसकी जगह क्या लिखोगे, आई अल्फा लिखोगे। टॉर्क की जगह क्या लिखे, I alpha is equal to 20 into R, ठीक है। आई ये कौन सी वस्तु है, हम्म, किलोग्राम, 20 किलोग्राम, जड़त्व आघूर्ण डायरेक्ट ही आपको दे दिया है। जड़त्व आघूर्ण आई का मान आपको सीधे सीधे दिया है, ये आई का मान हो गया, तो आप क्या करना, अल्फा का मान निकालना, 5 सेकंड बाद कोणीय वेग निकालना है। तो यहां से क्या करना, आर का भी मान आपको दिया है, आर का मान कितना है 20 सेंटीमीटर त्रिज्या है, आर का मान दिया है, आई का मान भी दिया है। तो देखो सबका मान हो गया, आई का मान हो गया, आर का मान होगा, यहां से अल्फा निकाल लोगे, अल्फा का मान। अब देखो आपको क्या ज्ञात करना है, 5 सेकंड के बाद रस्सी का कोणीय त्वरण। तो देखो कौन सा समीकरण लगाओगे, ओमेगा बराबर omega naught plus alpha into T, alpha into T. अब शुरुआत में कोणीय वेग कितना है, 0 है, अल्फा का मान आप निकाल चुके हैं, टी का मान कितना है 5 सेकंड है, आपको ओमेगा का मान बताना है, बताने की कोशिश करना बच्चों, ये आपका होमवर्क है मेरे प्यारे बच्चों, सॉल्व करने की कोशिश करना। अब हम आगे बढ़ के चलते हैं, आगे बढ़ के चलते हैं कोणीय संवेग पर, कोणीय संवेग पर, ठीक है। तो कोणीय संवेग को निम्न प्रकार परिभाषित किया जा सकता है, जैसे कोणीय संवेग अपन नहीं कहते थे आई ओमेगा, ठीक है, उसकी डिटेल में चलते हैं थोड़ा सा। तो हम कहते हैं कोणीय संवेग को निम्न प्रकार परिभाषित किया जा सकता है, एल बराबर आर क्रॉस पी, एल बराबर आर क्रॉस पी। तो देखो कोई भी रेखीय राशि और कोणीय राशि में कैसे अपन संबंध लिखते हैं, कैसे अपन संबंध लिखते हैं, तो यहां पर भी हम लिखते हैं उपयोग का सूत्र, उपयोग का सूत्र, उपयोग का सूत्र। तो ध्यान देना, अभी अपन क्या लिख रहे हैं, कोणीय संवेग, क्या लिख रहे हैं बच्चा, कोणीय संवेग। तो कोणीय संवेग L बराबर अपन क्या लिखेंगे, रेखीय संवेग, रेखीय संवेग गुणा गुणा रेखीय संवेग की रेखा, रेखीय संवेग की रेखा तथा रेखीय संवेग की रेखा तथा अक्ष या अक्ष या संदर्भ बिंदु के बीच की लंबवत दूरी लंबवत दूरी लंबवत दूरी। ठीक है, बिल्कुल भाई, जैसे अपन ने उसमें लिखा था ना बल आघूर्ण में, तो यहाँ एल क्या कोणीय संवेग, ये क्या है रेखीय संवेग। तो देखो बल आघूर्ण में ये आप इसको समझ लो एक तरीके से, मान लीजिए बल आघूर्ण क्या होगा, कोणीय बल, बल का रोटेशन में, बल का रोटेशन में क्या हो गया, ऐसा मान लो, सुन लो, ऐसा होता नहीं है, बोलते नहीं है ऐसा। आप ये समझ सकते हैं कि एफ रेखीय बल है तो टॉर्क क्या हो गया, कोणीय बल। तो कोणीय बल बराबर रेखीय बल गुणा रेखीय बल की रेखा तथा अक्ष के अक्ष या संदर्भ बिंदु के बीच की न्यूनतम दूरी, न्यूनतम दूरी। देखो इसको मैं इन जनरल बता देता हूं, कोई भी राशि है, जैसे मेरा नाम, मेरा नाम क्या है, अमित है। मेरा नाम क्या है बच्चा, अमित, ठीक है, रेखीय गति में। अब ये कोणीय गति में मेरा नाम क्या हो जाएगा, कोणीय अमित हो जाएगा। क्या हो जाएगा, कोणीय अमित, बरोबर। रेखीय गति में मेरा नाम क्या हो जाएगा, रेखीय अमित, रेखीय अमित। राशि कौन है, अमित। अमित एक राशि है, अमित एक राशि है। ये घूर्णन गति में कोणीय अमित और स्थानांतरण गति में, रेखीय गति में रेखीय अमित। हम मान लीजिए हमें कोणीय अमित का मान ज्ञात करना है, किसका मान ज्ञात करना है, कोणीय अमित। तो आप क्या करोगे, कोणीय अमित बराबर रेखीय अमित, रेखीय अमित गुणा गुणा रेखीय अमित की रेखा, रेखीय अमित की रेखा। वैसे रेखा भाई हमारी नहीं है, अमिताभ बच्चन साहब नाराज हो जाएँगे। रेखीय अमित की रेखा तथा अक्ष या संदर्भ बिंदु, संदर्भ बिंदु के बीच की लंबवत, लंबवत दूरी, अगर आपने ये चीज सीख ली, इस तरीके से लिखना सीख लिया, तो आपका जीवन आसान हो जाएगा रोटेशन में, रोटेशन में जीवन आसान हो जाएगा। अब देखो मान लीजिए हम बोल के बता देते हैं, एक हमारी भौतिक राशि है आवेग, आवेग तो आवेग भी दो प्रकार के होंगे, एक रेखीय आवेग और एक कोणीय आवेग, एक रेखीय आवेग और एक कोणीय आवेग। अब हमें रेखीय आवेग के बारे में बारे में तो पता है, हमें कोणीय आवेग लिखना सीखना है, कोणीय आवेग लिखना सीखना है। तो हम क्या लिखेंगे, कोणीय अमित की जगह क्या आ जाएगा, आवेग, कोणीय आवेग बराबर रेखीय आवेग, रेखीय आवेग गुणा रेखीय आवेग की रेखा तथा रेखीय आवेग की रेखा तथा अक्ष या संदर्भ बिंदु के बीच की लंबवत दूरी। समझ गया बच्चा, कोई भी आप रेखीय राशि से कोणीय राशि इस प्रकार लिख सकते हैं, बरोबर, ठीक है। तो यही चर्चा मैंने यहां पर की हुई है, ठीक है। तो वैसे L बराबर क्या होता है, R cross P, R cross P। और एक क्रॉस भी कैसे, अगर किसी को कंफ्यूजन हो बच्चा, तो जो A क्रॉस B होता है, A क्रॉस B, इसका जो मान होता है वो होता है A का परिमाण B का परिमाण into sine of theta, into sine of theta गुणा दिशा, गुणा दिशा। तो दिशा की चर्चा तो मैंने आपको करके बताई दी है कि एंटी क्लॉकवाइज या क्लॉकवाइज, ठीक है। तो जैसे ये L सदिश है ना, तो L सदिश को अपन क्या लिख सकते हैं, L सदिश इज इक्वल टू आर सदिश का परिमाण P सदिश का परिमाण into sine of theta. Cos गुणनफल में क्या आता है बच्चा, क्रॉस गुणनफल में साइन थीटा आता है, डॉट में क्या आता था, कॉस थीटा इंटू दिशा। तो दिशा की चर्चा तो हम अलग से कर ही लेते हैं बच्चों, ठीक है। तो देखो अपन कहानी को आगे बढ़ाते हैं थोड़ा सा। अब अपन देखते हैं इस कहानी का जो अपन ने सूत्र अभी अभी पढ़ा था उसका अनुप्रयोग, सूत्र का अनुप्रयोग। तो यहाँ पर एक द्रव्यमान है m जिसका वेग कितना है v, तो बताओ इसका रेखीय संवेग p बराबर कितना हो गया, m इंटू we. रेखीय संवेग कितना हो गया इस कण का, m इंटू we. अब आपको इस सवाल में जानकारी, कौन सी कारी, कलाकारी नहीं, जानकारी दी गई है। जानकारी ये, ये है कि इस बिंदु से, कौन से वाले बिंदु से, इस वाले बिंदु से, मूल बिंदु जिसको हम कह रहे हैं O, इस कण का स्थिति सदिश क्या है, आर सदिश है, और एक किस कोण पर है, थीटा कोण पर है। आर सदिश या हम कह देते हैं आर ही है, और किस कोण पर है, थीटा कोण, थीटा कोण पर, ठीक है। आप इस बिंदु से देखो, कोणीय संवेग भी अपन बात करें ना कि कहां से लिखेंगे, अक्ष संदर्भ बिंदु, किस बिंदु के सापेक्ष आप कोणीय संवेग लिखना चाहते हैं, ठीक है। वो या तो सवाल में बताया जाएगा या जब अपन सवाल करेंगे, अपन सवाल करेंगे तो किस बिंदु के सापेक्ष कोणीय संवेग लिखें, ये कौन डिसाइड करेगा, ये अपन ही डिसाइड कर लेंगे। कौन डिसाइड कर लेगा बच्चा, अपन।
तो देखिए m इंटू वी रेखीय संवेग हो गया इसका। तो देखो हमें कोणीय संवेग लिखना है, कोणीय संवेग L बराबर अपन क्या लिखते हैं, रेखीय संवेग P गुणा गुणा रेखीय संवेग की रेखा। तो चलिए अपन बनाने चलते हैं रेखा किसकी, रेखीय संवेग की। तो इधर से अपन ने लाइन खींचा, ये रेखीय संवेग की रेखा होगी। ये क्या होगी बच्चा, रेखीय संवेग की रेखा। और ये वाली दूरी रेखीय संवेग की रेखा से लंबवत दूरी हो गई, यही लंबवत दूरी हुई ना भाई, इसको हम कह देते हैं डी। क्या कह देते हैं बच्चा, डी। ये क्या है, रेखीय संवेग की रेखा, रेखीय संवेग की रेखा, रेखीय संवेग की रेखा, ऐसा, ठीक है। तो लंबवत दूरी कितनी हो गई, डी, तो अपन इसको लिख देंगे P इंटू डी। तो L बराबर कितना हो गया, P की जगह अपन क्या लिखेंगे, चलो P ही रहने देते हैं, क्या रहने देते हैं P, और D की जगह अपन क्या लिखेंगे, तो देखो ये कोण थीटा है तो ये वाला कोण भी कितना हुआ, थीटा हुआ। यहां पर अपन साइन थीटा लिखेंगे तो साइन थीटा बराबर होता है लंब बटे कर्ण। तो इस, इस त्रिभुज में देखो लंब कितना है डी और कर्ण कितना है आर, समझ में आ गया। ये कोण 90 डिग्री है, 90 डिग्री के सामने क्या होता है कर्ण, क्या होता है कर्ण। ये आधार हो जाएगा, जिस भुजा से कोण बन रहा है वो आधार, और ये क्या हुआ डी क्या हो गया लंब हुआ। तो यहां से डी का मान आपको मिलेगा डी बराबर R sine theta, R sine theta, ठीक है। तो डी बराबर कितना हो गया, ये हो गया R sine theta, R sine theta. तो L बराबर हम ऐसे लिखते हैं इसको R P sine theta, R P sine theta, और सदिश जब हम लिखने जाएंगे तो L सदिश बराबर अपन लिखेंगे साइन थीटा आएगा, तो इन दोनों का हमें क्रॉस प्रोडक्ट करना है, कौन सा क्रॉस, तो R cross P, R cross P लिखेंगे आप। तो ये सदिश रूप हुआ इसका। P की जगह वैसे आप चाहो तो कभी भी M भी लिख सकते हो, P की जगह क्या लिख सकते हो, M इंटू we सदिश, ठीक है। कई बार ऐसा लिखा आता है क्योंकि यहां से आप देख के अगर लिखना चाहो ना, यहां से देख के तो कई बार लोग ऐसे लिख देते हैं कि L सदिश बराबर कितना हो गया P क्रॉस R सदिश, P क्रॉस R सदिश। तो बेटा ऐसा नहीं होता, ये गलत होता है। ये वाली चीज कैसी है, गलत है। मैं लिख भी देता हूं W R O N G, wrong है बच्चा, ऐसे नहीं लिखा जाता है, ठीक है। याद भी रखने का कैसे जीवन में कि देखो ये P cross R, P R, P R, प्यार नहीं करना, प्यार गलत चीज होती है, क्या साथ क्या होता है, बर्बाद कर देता है ऐसा। पी आर नहीं, R P, R P, R P लिखो बच्चा, ठीक है। तो याद आप ऐसे रख सकते हैं कि पी आर नहीं होना चाहिए, पी क्रॉस आर फॉर्मूला नहीं होता है, प्यार फॉर्मूला नहीं होता है सक्सेस का, सक्सेस का फॉर्मूला प्यार का उल्टा होता है, तो पी आर का उल्टा क्या हो गया, आर पी हो गया, समझ गए। तो आर क्रॉस पी। आगे बढ़ू बच्चों इस, इस प्रकार से। तो जो फॉर्मूले की अपन चर्चा कर रहे थे ना यहाँ पर कि एल बराबर क्या होता है आर क्रॉस पी, ये कहां से आ गया, आपको बात समझ में आई, ठीक है, ऐसे आनी भी चाहिए।
आनी भी चाहिए। अच्छा देखो हमसे कोई कहता कि इस बिंदु के सापेक्ष, इस बिंदु के सापेक्ष हमें कोणीय संवेग लिख के बताओ। इस बिंदु के सापेक्ष, सफेद कलर से मैं बना रहा हूं, इस बिंदु के सापेक्ष, इस बिंदु को मैंने नाम क्या दे दिया, ए। तो इस खोपचे में मैं अलग से बता रहा हूं, इस खोपचे में अलग से बता रहा हूं कि एल किस बिंदु के सापेक्ष, ए बिंदु के सापेक्ष, ए बिंदु के सापेक्ष। तो ये कितना हो गया, तो आप कहेंगे रेखीय संवेग पी और रेखीय संवेग की रेखा और बिंदु के बीच की लंबवत दूरी। तो रेखीय संवेग की रेखा ये रही और बिंदु यही है, तो रेखीय संवेग की रेखा इसी बिंदु से गुजर रही है क्या? रेखीय संवेग की रेखा ये रही, वो इसी बिंदु से गुजर रही है, तो लंबवत दूरी कितना हो गया, शून्य। तो बिंदु ए के सापेक्ष कोणीय संवेग कितना हो गया, जीरो हो गया। तो समझ रहे हो कोणीय संवेग किस पर निर्भर कर रहा है कि आप किस बिंदु के सापेक्ष इसको ज्ञात कर रहे हैं। बिंदु ओ के सापेक्ष आपको कुछ कुछ मान मिला, ये रहा, ठीक है। बिंदु ओ के सापेक्ष आया है बच्चा, ये वाला मान अपन ने कहां से लिखा है, बिंदु ओ के सापेक्ष, ठीक है। और ये बिंदु ए के सापेक्ष लिख रहे थे तो बेचारा जीरो बटे सन्नाटा हो गया, कितना आ गया, जीरो आ गया। ऐसा ऐसा ध्यान देने का। अब दिशा, तो दिशा के लिए वही बात, ये संदर्भ बिंदु है, संदर्भ बिंदु है। अब संदर्भ बिंदु से खींच के देखो कि अगर कोई इधर खींच रहा है, वैसे बल की तरह, बल की तरह, बल आघूर्ण नहीं पढ़ते थे, तो बल इधर खींचता था, अगर इसको इधर खींचा जाए तो ये कहां घूमेगा, ऊपर या नीचे घूमेगा। संदर्भ बिंदु यहां है, मान लीजिए ये कोई वस्तु है, ये कोई वस्तु है, वो एक रस्सी से या रॉड से यहां बंधी हुई है। अब हम इसको ऐसे खींच रहे हैं तो बताओ ये ऊपर जाएगी या नीचे जाएगी, तो हम कहेंगे इसको ऐसे खींचोगे ना तो ये नीचे आ जाएगी। किस सेंस में हो जाएगा, क्लॉकवाइज। तो सेंस क्या हो जाएगा बच्चा इस केस में, इस केस में अगर हम सेंस लिखें, डायरेक्शन लिखें, तो डायरेक्शन क्या होगी बच्चा, क्लॉकवाइज होगी डायरेक्शन, ठीक है। ये डायरेक्शन की बात होगी, दिशा की बात। तो जैसे बल आघूर्ण की दिशा देखते थे, बिल्कुल वैसे इसकी भी दिशा अपन देखेंगे, ठीक है। चलिए अपन कहानी को थोड़ा सा आगे बढ़ाते हैं और कहानी को आगे बढ़ा के अपन चर्चा करते हैं कोणीय संवेग संरक्षण की, कोणीय संवेग संरक्षण की। तो हम कहते हैं यदि, यदि किसी निकाय पर, निकाय पर घूर्णन अक्ष के परितः, घूर्णन अक्ष के अनुदिश, घूर्णन अक्ष के अनुदिश, घूर्णन अक्ष के अनुदिश परिणामी बल आघूर्ण, बल आघूर्ण शून्य हो, शून्य हो तो निकाय का, निकाय का कोणीय, निकाय का कोणीय संवेग संरक्षित रहता है, संवेग संरक्षित रहता है। तो इसमें कोई नई बात नहीं है।
अच्छा देखो, रेखीय संवेग में आप क्या कहते थे? रेखीय संवेग संरक्षण में क्या कहते थे? रेखीय संवेग संरक्षण में अपन ये बात कहते थे कि यदि किसी निकाय पर नेट बाह्य बल कितना है, ज़ीरो है, नेट बाह्य बल कितना है, ज़ीरो है, नेट बल ज़ीरो है, तो रेखीय संवेग संरक्षित। कोणीय संवेग में क्या कहोगे? बल का काम कौन करेगा? बल आघूर्ण, बल आघूर्ण। तो सिंपल सी भाषा में हम कहें कि अगर किसी निकाय पर बाहरी बल आघूर्ण नहीं है, नेट बल आघूर्ण शून्य है, उसकी अक्ष के अनुदिश, उसके अक्ष के परितः, ठीक है, तो अपन क्या कहेंगे? ऑब्वियसली बल आघूर्ण उसके अक्ष की दिशा में होगा तभी तो वो घूमेगा। अक्ष के अगर अनुदिश नहीं है, अक्ष की दिशा में बल आघूर्ण नहीं है तो वो वस्तु नहीं घूमेगी, है ना। बिना अक्ष के थोड़ा ना पंखे को हम पंखुड़ी पकड़ के नीचे खींचे, नीचे खींचे तो पंखुड़ी नीचे झुक जाएगी, टेढ़ी हो जाएगी, पंखा घूमेगा नहीं, पंखा घूमेगा नहीं। पंखे को अगर घुमाना है तो हमें पंखुड़ी के लंबवत बल लगाना पड़ेगा, पंखुड़ी के लंबवत, समझ रहे हो, ठीक है। तो हम क्या कहते हैं, कोणीय संवेग संरक्षण में अगर नेट बाहरी बल आघूर्ण शून्य है, बल आघूर्ण शून्य है तो कोणीय संवेग संरक्षित रहेगा, ठीक है। तो सिंपल सी बात, सिंपल सी बात, अपन क्या कहते थे रेखीय गति में, एफ एक्सटर्नल का मान कितना है, ज़ीरो, तो पी नियत, पी नियत था। यहां पर अपन क्या कह रहे हैं, net torque external is equal to zero, तो अपन क्या कहेंगे, क्या कहेंगे, क्या कहेंगे, एल कोणीय संवेग नियत, नियत, ऐसा, ऐसा बच्चा, समझ गए बात को, समझ गए। तो ये नियम है बच्चा इसका, ठीक है, तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। हम्म, अच्छा, अब चलिए यहाँ पर ही हम एक दो इसके उदाहरण करवा देते हैं, एक दो उदाहरण करवा देते हैं, एग्जाम्पल, एग्जाम्पल है ना, कोणीय संवेग संरक्षण के। हम कहते हैं देखो पृथ्वी है, ठीक है, पृथ्वी है, ठीक है, पृथ्वी घूम रही थी। अब हमारा सवाल है कि यदि, यदि किसी अज्ञात कारण से, अज्ञात कारण से, अज्ञात कारण से पृथ्वी की त्रिज्या, पृथ्वी की त्रिज्या सिकुड़ कर, सिकुड़ कर आधी रह जाए, सिकुड़ कर आधी रह जाए, अज्ञात कारण से पृथ्वी की त्रिज्या सिकुड़ के कितनी रह जाए बच्चा, आधी रह जाए, ठीक है, तो, तो पृथ्वी के घूर्णन का, घूर्णन का नया आवर्तकाल क्या होगा, नया आवर्तकाल बोले तो टाइम पीरियड क्या होगा? अभी कितना है? अभी कितना है? आपका सर चौबीस घंटा है, होगी नहीं होगा। आवर्तकाल क्या होगा? द्रव्यमान वही है, द्रव्यमान नियत है। पृथ्वी का जो मास है, मास पृथ्वी का नियत है, बस त्रिज्या बदल रही है, त्रिज्या आदि रहेगी। तो देखो कोई अज्ञात कारण है और ऐसे कारणों में कोई बाहर बल आघूर्ण तो लगेगा नहीं, बल कोई बाहरी बल आघूर्ण नहीं लग रहा है जो कि पृथ्वी की त्रिज्या को आधा कर दिया। किसी अज्ञात कारण से कुछ पृथ्वी के अंदर, पृथ्वी के कोर में, क्रोड़ में कुछ ऐसे परिवर्तन हुए, है ना, जिसके कारण क्या हुआ, पृथ्वी सिकुड़ गई, पृथ्वी सिकुड़ गई और सिकुड़ के कितनी रह गई, पहले की आधी, नहीं पहले की आधी नहीं, पृथ्वी की त्रिज्या पहले की आधी रह गई है। ठीक है, तो इस ऐसे केसेस में अपन क्या करेंगे, कोणीय संवेग संरक्षण कराएँगे। क्या कराएँगे, कोणीय संवेग संरक्षण कराएँगे। ठीक है, तो देखो कोणीय संवेग संरक्षण से सॉल्यूशन में अपन क्या लिखेंगे, सॉल्यूशन में अपन लिखेंगे कोणीय संवेग संरक्षण कराने पर एल संरक्षण से, संरक्षण से एल समझ गया ना, एल क्या है, एल क्या है जल्दी बोलो, कोणीय संवेग, तो कोणीय संवेग संरक्षण से देखो पहले क्या है, तो हमने कहा पृथ्वी की पहले कोणीय चाल कितनी है, ओमेगा है, पृथ्वी की कोणीय चाल कितनी है बच्चा, ओमेगा है, और पृथ्वी की त्रिज्या कितनी है, आर, पृथ्वी की त्रिज्या कितनी है, आर है। ठीक है, पृथ्वी की त्रिज्या कितनी है, आर है। तो बताओ प्रारंभिक कोणीय संवेग अपन लिखें तो अपन क्या लिखेंगे, आई इंटू ओमेगा होता है कोणीय संवेग। अब पृथ्वी को अपन क्या मान लेंगे, पृथ्वी को मान लो गोला, पृथ्वी को अपन क्या मान लेंगे, ठोस गोला, पृथ्वी को क्या मान लेंगे, ठोस गोला। तो अब बताओ पृथ्वी का, पृथ्वी को अपन ने मान लिया बच्चा क्या, ठोस गोला मान लिया है। ठीक है, चलिए आई ओमेगा। अब देखो बाद में क्या हुआ, बाद में ये हुआ कि यही पृथ्वी है, वही अक्ष है, सब कुछ वही है, बट इसकी जो त्रिज्या है पहले कितनी थी, आर थी, अब उसकी त्रिज्या आर से घटके कितनी हो गई है, नई त्रिज्या हो गई है बच्चा आर बाय टू, पहले का आधा, त्रिज्या कितनी हो गई, पहले का आधा, पहले का आधा हो गया तो हमने कहा इसका कोणीय वेग बदल गया, कोणीय वेग कितना हो गया, I dash हो गया, कोणीय वेग कितना हो गया, सॉरी I dash नहीं ओमेगा डैश, कोणीय वेग कितना हो गया, ओमेगा डैश। तो हम इसका फाइनल मोमेंटम लिखें तो L final is equal to हम कहेंगे नया वाला मोमेंट ऑफ इनर्शिया और नया वाला ओमेगा। पृथ्वी सिकुड़ गई है, पृथ्वी सिकुड़ गई है, द्रव्यमान पास पास आ गया तो आई बदल गया होगा, आई बदल गया होगा तो हमने कहा जड़त्व आघूर्ण कितना हो गया, I dash, और कोणीय वेग भी बदल के कितना हो गया, ओमेगा डैश हो गया। ठीक है, चलिए अब हम जानते हैं कोणीय संवेग संरक्षण है, इसका मतलब क्या हुआ, आई ओमेगा बराबर क्या होगा, I dash omega dash, I dash omega dash. अब चलिए अपन इनके मान रख देते हैं, तो आई का मान कितना हुआ, दो बटे पांच एम आर स्क्वायर हुआ। आई पृथ्वी को अपन ने गोला माना है, यही गोले का आई होता है, इंटू कोणीय वेग कितना है, ओमेगा। अभी पृथ्वी सिकुड़ के आधी रह गई तो दो बटे पांच इंटू एम है ना, अभी भी सिकुड़ के रह गई तो गोला का गोला ही है, है? बेलन नहीं बन गया गोले से, शंकु नहीं बन गया, पहले भी गोला अभी भी गोला, लेकिन अभी त्रिज्या कितनी रह गई है, आर बाय टू।
इंटू कोणीय वेग कितना होगा? ओमेगा डैश। तो ये आई का मान हो गया और ये I dash का मान हो गया। तो देखो ये हो गया दो बटे पांच M R square into omega is equal to दो बटे पांच एम इंटू आर स्क्वायर बटे चार इंटू ओमेगा। काटा कूटा मचाएंगे बच्चा अपन, तो एम से एम गया, टू बाई फाइव से टू बाई फाइव गया, आर स्क्वायर से आर स्क्वायर गया, तो ओमेगा डैश था बच्चा ये, ओमेगा डैश। तो ओमेगा डैश कितना आ गया, ओमेगा डैश कितना आ गया, हम्म, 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 फोर ओमेगा, फोर ओमेगा। तो पृथ्वी का जो कोणीय चाल है, नई कोणीय चाल है, वो चार गुना बढ़ गई। पहले ओमेगा थी, अब कितना हो गई बच्चा, फोर ओमेगा, फोर ओमेगा। अब देखो आवर्त काल टी बराबर कितना होता है, टू पाई बाई ओमेगा। आवर्त काल अपन क्या लिखते हैं बच्चा, टू पाई बाई ओमेगा लिखते हैं ऐसे। देखो आवर्त काल होता है एक चक्कर का समय, तो एक चक्कर में कितना घूम गए, टू पाई, तो कोणीय विस्थापन कितना हुआ, टू पाई। एक चक्कर में, एक चक्कर में कितने घूम जाते हैं, टू पाई अपन कोणीय चाल। तो यहां से हम अगर मान निकालना चाहें किसका, ओमेगा का, तो ओमेगा बराबर कितना हो गया, टू पाई अपॉन टी हो गया, ठीक है। ये अलग से साइड में याद रखना कि आवर्त काल कितना होता है, टू पाई बाय ओमेगा होता है। अगर कोई वस्तु कोणीय वेग से, कोणीय वेग ओमेगा से गति कर रही है तो आवर्त काल होता है टू पाई बाय ओमेगा। तो अपन इसको ऐसे लिख सकते हैं कि टू पाई अपॉन नया वाला आवर्तकाल T dash is equal to four into two pi, पुराना वाला आवर्तकाल चौबीस घंटे, चौबीस घंटे, तो टू पाई से टू पाई उड़ गया, तो नया आवर्तकाल टी डैश बराबर कितना रह गया, छह घंटे। कितना रह गया बच्चा, छह घंटे। तो नए पृथ्वी का नया आवर्तकाल कितना हो जाएगा बच्चा, छह घंटे हो जाएगा। बात समझ में आई कि नहीं? एक दिन, अभी एक दिन छह घंटे का होने लगेगा। अरे क्लास पढ़ना शुरू किए और एक क्लास खत्म हुई दोनों, पता चला कि अगला दिन आ गया, अगली तारीख आ गई, तो आवर्तकाल छह घंटे रह जाएगा। तो ये सवाल होते हैं, ठीक है। अब ऐसे ही और सवाल होते हैं, ठीक है। जैसे अपन इसको ऐसे ही चर्चा कर लेते हैं, हम कहें कि जैसे अभी ग्लोबल वार्मिंग बढ़ रहा है, ठीक है, जिसके कारण क्या होता है, जो आइस के ग्लेशियर्स हैं वो पिघल रहे हैं, ठीक है, बर्फ है वो पिघल रही है। तो बर्फ के पिघलने से कार-, कारण ग्लोबल वार्मिंग से क्या फर्क पड़ेगा पृथ्वी के आवर्तकाल पर, पृथ्वी के आवर्तकाल पर। तो हम कहेंगे देखो कहानी क्या होगी, कहानी क्या होगी, ये पृथ्वी है और पृथ्वी के आसपास जो ग्लेशियर्स हैं वो क्या है, बेसिकली बर्फ के पहाड़ हैं। क्या है बच्चा, बर्फ के पहाड़ है, और ज्यादातर ये कहाँ है बच्चा, ध्रुव के पास है, अक्ष के पास है, ठीक है। और पृथ्वी की सतह पर कुछ गड्ढे हैं जिनमें पानी भरा हुआ है, उनको अपन क्या कहते हैं, समुद्र कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चा, समुद्र कहते हैं। तो इन गड्ढों में पानी भरा हुआ है, हाँ गड्ढे, इनको अपन क्या कहते हैं बच्चा, समुद्र कहते हैं।
अब देखो हुआ क्या कि ग्लोबल वार्मिंग से क्या हुआ, मतलब हीट बढ़ी, हीट बढ़ी तो क्या हुआ, बर्फ पिघली, बर्फ पिघल के क्या बना, बर्फ पिघल के बना पानी, बर्फ पिघल के क्या बना, पानी, पानी, और ये पानी बह के चला गया इन गड्ढों में, बोले तो समुद्र में चला गया, समुद्र में चला गया। तो बताओ इस पानी के पिघलने की प्रक्रिया के दौरान क्या हो रहा है कि जो द्रव्यमान बर्फ के पहाड़ थे अक्ष के पास में, बर्फ के पहाड़ कहाँ है, अक्ष के पास में, तो वो पिघले पानी बनी और कहां पहुंच गए, यहां पहुंच गए, अक्ष से दूर, अक्ष से दूर। अगर मैं अलग कलर से सिंपल भाषा में बता दूं तो मान लीजिए यहां ये बर्फ का पहाड़ था, बर्फ का टुकड़ा था, ये पिघला, पानी बना, पानी बना, पानी बना, पानी बना और वो यहां पर पहुंच गया, यहां पर पहुंच गया। तो इस पूरी प्रक्रिया में बताओ जो द्रव्यमान है, जो द्रव्यमान है वो अक्ष से कहां जा रहा है, दूर जा रहा है। तो हम कहेंगे बर्फ पिघलने की प्रक्रिया में, बर्फ पिघलने की, पिघलने की प्रक्रिया में, प्रक्रिया में, प्रक्रिया में पानी अक्ष से दूर जा रहा है, अक्ष से दूर जा रहा है, पानी अक्ष से कहां जा रहा है, दूर जा रहा है, ठीक है। तो अब देखो पानी अक्ष से दूर जा रहा है मतलब पानी क्या है, पानी का कुछ ना कुछ द्रव्यमान होगा, पानी का कुछ ना कुछ द्रव्यमान हो गया तो हम कहेंगे अर्थात, अर्थात द्रव्यमान अक्ष से दूर जा रहा है, अक्ष से कहां जा रहा है, दूर जा रहा है, दूर जा रहा है। द्रव्यमान कहां जा रहा है बच्चा, अक्ष से दूर जा रहा है। तो अब देखो इस पूरे प्रक्रिया में कोई बल आघूर्ण है क्या, नहीं है, कोई बाहरी बल आघूर्ण नहीं है, तो अपन क्या कहेंगे, आई ओमेगा, कोणीय संवेग नियत। तो जो कोणीय संवेग है निकाय का वो नियत रहेगा। कोणीय संवेग क्या होता है, आई इंटू ओमेगा होता है, तो आई इंटू ओमेगा बच्चा क्या होगा, नियत होगा। अगर आई इंटू ओमेगा नियत है, अब आप देखो इस पूरी प्रक्रिया में क्या हुआ, आई बढ़ा, आई बढ़ा, तो देखो आई ओमेगा में आई बढ़ा, आई क्यों बढ़ा, आई क्यों बढ़ा, हमने कहा द्रव्यमान अक्ष से कहां गया है, दूर गया है, द्रव्यमान अक्ष से दूर गया है, और अगर द्रव्यमान अक्ष से दूर गया है तो आई जड़त्व आघूर्ण बढ़ जाएगा, बढ़ जाएगा। ये हम डिस्कस कर चुके हैं कि जितना अक्ष से द्रव्यमान जितना ज्यादा दूर होगा जड़त्व आघूर्ण भी उतना ही ज्यादा होगा। तो यहां पर आई बढ़ा, आई बढ़ा, तो देखो आई ओमेगा को कैसा रहना है, नियत रहना है, नियत बोले तो कांस्टेंट रहना है। अब आप देखिए बच्चा कि कौन बढ़ रहा है, आई बढ़ रहा है, आई अगर बढ़ेगा तो ओमेगा घटेगा, तो हम कहेंगे पृथ्वी के घूर्णन की चाल है वो पहले से धीमी हो जाएगी, और पृथ्वी के घूर्णन की चाल अगर पहले से धीमी हो गई तो टाइम पीरियड बच्चा बढ़ जाएगा पृथ्वी का, है ना। अगर जो भी सवाल पूछ जाए ओमेगा चाल धीमी हो जाएगी, टाइम पीरियड पहले से बढ़ जाएगा, ठीक है। तो इस तरह के सवाल भी होते हैं बच्चों, ठीक है। चलिए।
हम्म अब देखो बच्चा, एक सवाल, ये बड़ा कॉमन सवाल है, बहुत बार हर जगह मिल जाता है, हर जगह मिल जाता है। तो सवाल क्या है? एम द्रव्यमान तथा आर त्रिज्या की एक पतली वृत्ताकार वलय नियत कोणीय वेग ओमेगा से घूम रही है। वलय के व्यास के दोनों सिरों पर दो कण प्रत्येक का द्रव्यमान एम का जोड़ दिए जाते हैं तो वलय का कोणीय वेग होगा। तो अब वलय का कोणीय वेग होगा, ये आई आईआईटी में पूछा गया सवाल, ठीक है, आईआईटी में पूछा गया सवाल है, तो बार बार ये आ जाता है। तो देखो हमारे पास सीन क्या है, हमारे पास सीन ये है, मान लीजिए, मान क्या लीजिए, कहा गया है सवाल में कि एक हमारे पास वलय है, क्या है, वलय है, और वही वलय अपन ने दोबारा से बनानी है, तो मैं पहले ही बना देता हूं, ठीक है। अब वलय की अक्ष बनाएंगे अपन, वलय की अक्ष हो गई बच्चा, ये वलय की अक्ष हो गई है, ठीक है। तो शुरुआत में क्या सीन है बच्चा, ये इनिशियल स्टेट है, इनिशियल, और ये फाइनल स्टेट है, कौन सा नल, फाइनल स्टेट है। तो इनिशियली इस देखो इसकी त्रिज्या आपको कितनी दी गई है, आर, और इसका द्रव्यमान आपको कितना दिया गया है, वलय का कैपिटल एम दिया गया है, और ये घूम रहा है किससे, कोणीय वेग ओमेगा से, कोणीय वेग ओमेगा से, ठीक है, ऐसा हो रहा है। और ये फाइनल स्टेट है, तो फाइनल स्टेट में क्या किए, दो छोटे छोटे द्रव्यमान लाए जिनका द्रव्यमान कितना है, छोटा एम, छोटा एम, और उनको जेंटली, जेंटली बोले तो आराम से बिना सिस्टम को डिस्टर्ब किए यहां पर अपन ने कनेक्ट कर दिए, यहां पर अपन ने इनको कनेक्ट कर दिए, ठीक है। तो ऑल्दो इनका द्रव्यमान एम है तो यहां पर एम जी और एम जी के भार आएगा, एम जी और एम जी का भार आएगा, ठीक है। तो अभी देखो जो एम जी है इसके भार के कारण जो त्वरण होगा वो अक्ष के लंबवत होगा। कैसा होगा, अक्ष के लंबवत मतलब अक्ष के अनुदिश नहीं होगा। या आप सिंपल भाषा में समझें तो आप ऐसे समझ लो कि ये इधर घुमाने की कोशिश करेगा, ये इधर घुमाने की कोशिश करेगा, तो एम जी के कारण नेट टॉर्क कितना होगा, जीरो होगा। एम जी के कारण अक्ष के अनुदिश कोई नेट टॉर्क नहीं आएगा। आप देख लो, ऐसे देख लो, ऐसे समझ लो कि ये एम जी कहां टॉर्क देगा, इधर कहां घुमाएगा, इधर, कौन सा वाइज, क्लॉकवाइज। ये वाला एम जी कहां घुमाएगा, इधर एंटी क्लॉकवाइज। तो दोनों एम जी के टॉर्क एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे। और वैसे तो हम कहें जो एम जी के टॉर्क हैं वो अक्ष के अनुदिश है नहीं, अक्ष के लंबवत होंगे, ठीक है। तो हम कहेंगे कि यहां पर कोई बाहरी बल आघूर्ण नहीं लगा, यहां पर नेट टॉर्क कितना है, इस पूरी कहानी में जो टॉ नेट है, टॉ नेट वो कितना है, जीरो है। टॉ नेट अगर जीरो है तो इसका मतलब क्या हुआ, एल कोणीय संवेग क्या रहेगा बच्चा, नियत रहेगा। कोणीय संवेग कैसा रहेगा, नियत रहेगा। कोणीय संवेग नियत का मतलब हुआ, हमने कहा प्रारंभिक कोणीय संवेग, यहां लिख देता हूं मैं, प्रारंभिक कोणीय संवेग बराबर अंतिम कोणीय संवेग, अंतिम कोणीय संवेग।
ठीक है बच्चों, ऐसा। तो प्रारंभिक कोणीय संवेग अपन क्या लिखेंगे, आई इंटू ओमेगा, और अंत में अपन लिख देते हैं I dash omega dash. बाद में कोणीय चाल कितनी होगी, मान लीजिए ओमेगा डैश, और जड़त्व आघूर्ण बदल के देखो द्रव्यमान जुड़ गए हैं तो जड़त्व आघूर्ण बदल के कितना हो गया, ओमेगा डैश हो गया। तो आई ओमेगा, आई का मान अपन लिखें तो कितना हुआ, एम आर स्क्वायर, बलय का जड़त्व आघूर्ण एम आर स्क्वायर होता है, इस अक्ष के पर अपन चर्चा कर चुके हैं, अपन पढ़ चुके हैं, इंटू ओमेगा। I dash बराबर क्या होगा, तो देखो अभी फाइनली सिस्टम में क्या है, एक तो बलय है तो बलय का जड़त्व आघूर्ण कैपिटल आर स्क्वायर प्लस दो छोटे छोटे द्रव्यमान और हैं जो कि अक्ष से कितना दूरी पर है, अक्ष से आर दूरी पर है, अक्ष से कितना दूरी पर है आर। बच्चा ये हर जगह आर एक ही जैसा बनाओ, छोटा या बड़ा, ठीक है। तो अक्ष से द्रव्यमान की दूरी कितनी है, एम, तो जड़त्व आघूर्ण कितना हो गया छोटे से द्रव्यमान का m into R square plus इस द्रव्यमान की भी अक्ष से दूरी कितनी है बच्चा, आर है, तो जड़त्व आघूर्ण कितना हो गया छोटा m into R square into omega dash, into omega dash. अब देखो यहाँ पर काटा कूटा मचा लेते हैं, आओ मेरा साथ देना, तो R square R square R square R square सभी में से कॉमन आके सलट जाएगा। तो अब हमारे पास इधर से बचा कितना, इधर से एम इंटू ओमेगा बचा है, देखो इधर, इधर लिखता हूं मैं, उधर क्या बचा एम इंटू ओमेगा बचा बच्चा, और इधर क्या बचा capital M plus two M, capital M plus two M into omega dash, into omega dash बचा, दिखाई दे रहा है, इंटू क्या बचा ओमेगा डैश। वो उधर दिखाई नहीं दे रहा तो मैं मिटा के लिख देता हूं भाई, तुम भी capital M plus two small M into omega dash. तो यहां से ओमेगा डैश का मान कितना आ गया, capital M omega into M plus two M, M plus two M. विकल्प ढूंढ लो बच्चा, सेकंड वाला विकल्प आपका आंसर हो जाएगा, समझे। तो ये भी एप्लीकेशन था कोणीय संवेग संरक्षण का बच्चा बच्चों। चलिए अब अपन कहानी को थोड़ा सा आगे बढ़ाते हैं और बात करते हैं घूर्णन गतिज ऊर्जा की। घूर्णन गतिज ऊर्जा की, तो घूर्णन गतिज ऊर्जा सिंपल सी बात है, सिंपल सी बात है। तो rotational kinetic energy, rotational kinetic energy बराबर कितना हो जाएगा, हाफ आई इंटू ओमेगा का स्क्वायर। अभी आप इसको डायरेक्ट याद रखें, ऐसे डायरेक्ट ऐसे ही इसको याद रखें, ठीक है। कोई चीज अगर घूम रही है मतलब उसमें गति है, उसमें गति है, कौन सी घूर्णन गति है, तो उसके पास अगर गति है तो गतिज ऊर्जा भी होगी। अब घूर्णन गति के कारण जो गतिज ऊर्जा होगी उसको अपन क्या कहेंगे, घूर्णन गतिज ऊर्जा। और हाफ एम की जगह आ गया आई, इसकी जगह आ गया ओमेगा, क्या आ गया बच्चा ओमेगा। तो आई और ओमेगा आपको पता होते ही हैं। आई क्या है आप समझ ही गए हो, मोमेंट ऑफ इनर्शिया, आई पता होगा, और वस्तु की गति कितनी है तो अपन आसानी से घूर्णन गतिज ऊर्जा निकाल लिया करेंगे।
बरोबर। इस पर आधारित अपन एक प्रश्न करते हैं। क्या करते हैं बच्चा, एक प्रश्न करते हैं। हम्म, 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 कुछ तो लोग कहेंगे क्योंकि लोगों का काम है कहना। अला अला। तो चलिए सवाल मैं करवाता हूं, जाने दो। हमारे पास मान लीजिए एक रॉड है, क्या बच्चा, एक रॉड है, ठीक है, ऐसे ये रॉड की प्रारंभिक स्थिति थी बच्चा, और रॉड को अपन ने यहां पर इस जगह पाइवोट किया हुआ था, पाइवोट किया हुआ है ऐसे, ऐसे अपन ने इसको यहां पर पाइवोट किया हुआ, ठीक है। अब यहां पर रॉड को कोई व्यक्ति पकड़ के खड़ा हुआ था, रॉड को कोई व्यक्ति पकड़ के ऐसे खड़ा हुआ था, या चलो पिछले केस की तरह रॉड को अपन यहां पर बांध देते, इसको बांध देते, ठीक है। अब अपन ने क्या किया, रॉड को काट दिया, रॉड को काट दिया ऐसे करके खचा, ऐसे करके खचा करके काट दिया, ठीक है। रॉड को काटेंगे तो रॉड कहां जाएगी, नीचे जाएगी, रॉड कहां जाएगी, नीचे। तो ये वाली सिचुएशन है वो कौन सी है, इनिशियल, इनिशियल स्थिति थी, ये इनिशियल पोजीशन है, ठीक है। अब रॉड कट कर देंगे तो रॉड कहां पहुंच जाएगी बच्चा, रॉड नीचे आ जाएगी, तो वो कौन सी स्थिति अपन कह देंगे, फाइनल। कौन सा नल, फाइनल। तो फाइनल स्थिति में देखो बरखुरदार क्या होगा, रॉड ऐसे हो गई, फाइनल स्थिति में रॉड ऐसे हो गई बच्चा, इस प्रकार से, ऐसे इधर। तो रॉड ऊपर से आएगी तो शुरुआत में, शुरुआत में इसका कोणीय वेग कितना होगा बच्चा, जीरो होगा, ओमेगा कितना होगा, जीरो, और बाद में कोणीय वेग मान लीजिए इसका कितना हो गया, ओमेगा हो गया। शुरुआत में कोणीय वेग कितना, जीरो, बाद में कोणीय वेग कितना हो गया, ओमेगा हो गया, ओमेगा हो गया। अब हम आपसे पूछते हैं कि ओमेगा का मान ज्ञात करो, अंतिम कोणीय वेग, अंतिम कोणीय वेग ओमेगा ज्ञात कीजिए। यह सवाल ऐसे भी हो सकता है कि जब रॉड ऊर्ध्वाधर हो जाए, जब रॉड की स्थिति कैसी हो जाए, ऊर्ध्वाधर, तब कोणीय वेग ज्ञात कीजिए। तो जब रॉड ऊर्ध्वाधर हो गई, हमें कोणीय वेग बच्चा ज्ञात करने का है। तो शुरू करें मित्रों। तो देखो बच्चों, सीन क्या होगा यहां पर, सीन क्या होगा यहां पर, ऐसे घूम के इधर आ गई है रॉड। तो यहां पर अपन ऊर्जा संरक्षण लगाएंगे। क्या करेंगे, ऊर्जा संरक्षण, क्योंकि कोई बाहरी बल तो है ही नहीं यहां पर, है ना, जिसने कार्य किया हो। तो निकाय की ऊर्जा संरक्षित रहेगी। तो अपन ऐसे लिख सकते हैं, स्थितिज ऊर्जा में कमी, पोटेंशियल एनर्जी में कमी बराबर घूर्णन गतिज ऊर्जा में वृद्धि, गतिज ऊर्जा में वृद्धि। ये रॉड यहाँ से घूम के नीचे आएगी ना, यहाँ पर कीलकित किया गया है। क्या किया गया है बच्चा, इसको कीलकित किया गया है, यहाँ कील लगी है तो रॉड क्या करेगी, घूम के नीचे आएगी। ठीक है, अब देखो इसकी स्थितिज ऊर्जा में कमी कितनी हुई, तो देखो बच्चा पहले इसका रॉड का द्रव्यमान केंद्र कहाँ रहा होगा, यहाँ रहा होगा सेंटर ऑफ मास, और अब सेंटर ऑफ मास इसका यहाँ पर आ गया। सेंटर ऑफ मास कहाँ पर आ गया बच्चा, यहाँ पर आ गया। ठीक है, तो स्थितिज ऊर्जा में कितनी कमी हुई, कमी क्यों हुई, देखो अगर सेंटर ऑफ मास, मास अगर ऊपर जाता तो स्थितिज ऊर्जा बढ़ती, नीचे आता है तो स्थितिज ऊर्जा घटती है, स्थितिज ऊर्जा घटती है। तो यहाँ पर बताओ जो द्रव्यमान है, द्रव्यमान की जगह हम किसकी बात करेंगे, द्रव्यमान केंद्र की। द्रव्यमान केंद्र ऊपर गया नीचे आया तो आप कहेंगे सर जी सर जी द्रव्यमान केंद्र तो नीचे आया, हमने कहा द्रव्यमान केंद्र नीचे आया तो स्थितिज ऊर्जा घटी, और कितनी घट गई, एम जी, और द्रव्यमान केंद्र कितना नीचे आया, एल बाय टू। देखो ये वाली लंबाई कितनी होगी, एल बाय टू होगी, जहाँ एल क्या है, रॉड की कुल लंबाई है, एल क्या है, रॉड की कुल लंबाई। समझ ला का, समझ ला। अब घूर्णन गतिज ऊर्जा half M V square, half M V square, अरे हाफ एम we square तो चलने वाली होती है, रॉड घूम रही है पागले, जस्ट चिल। तो half I into omega square. अब आई कहाँ से लिखेंगे, तो हम कहेंगे आई वहाँ से लिखोगे जहाँ से रॉड घूम रही है, और रॉड कहाँ से घूम रही है, इस बिंदु से। तो चलिए हम इस बिंदु का इस बार नाम दे देते हैं पी, का नाम दे देते हैं बिंदु का पी। तो आई कहाँ से लिखोगे बच्चा, बिंदु पी से। तो चलिए अब अपन मान शान रखते हैं, इनका मान रख के इनका सम्मान करते हैं। तो इधर क्या हो गया, M G into L by two is equal to half I का मान कितना हो गया, आई का मान कितना होगा, तो ये हो गया M L square by three, M L square by three into omega का स्क्वायर। अब आप देखिए यहाँ एक एल से एक एल उड़ गया, एम जी से एक एम जी गया और दो से भी एक दो कट गया, दो से भी क्या हुआ, एक दो कट गया। तो इधर कितना बचा जी, तो इधर थ्री इंटू जी, थ्री ऊपर चला गया इधर, और इधर क्या बचा L into omega square, L into omega square. समझे बच्चों, ठीक है, कोई चीज छूटी तो नहीं है, ओके। तो अब इसके बाद की कहानी मैं इधर लिख देता हूं। तो ओमेगा का मान कितना आ गया, ओमेगा इज इक्वल टू आ गया है under the root three G upon L, three G upon L. ये जड़त्व आघूर्ण M L square by three है, ठीक है। ओमेगा स्क्वायर हाफ, हाफ से एल बाई टू से वो कैंसिल आउट हो गया बच्चों, ठीक है, इस प्रकार से। तो आपको ओमेगा का मान मिल गया under the root three G L, under the root three G upon L. समझे बच्चों? तो इस प्रकार से इसके एप्लीकेशन होते हैं, ठीक है। तो अभी और भी एप्लीकेशन के हो सकते हैं, लेकिन फिलहाल अपन क्या करते हैं।
टाइम हो गया है बच्चा लेक्चर का, तो आज की कहानी अपन यही खत्म करते हैं, ठीक है। तो आप देखो अपन ने बहुत सारी चीजें पढ़ी हैं, बहुत सारी चीजें सीखी हैं, बहुत सारी चीजें सीखी हैं, बस इनको आप अच्छे से सीख लेना तो आपको रोटेशन में बाद में फील आ जाएगी बच्चा, ठीक है। इनको बस अच्छे से सीख चलना, ठीक है। और भारी भरकम माया भी प्रश्न बच्चा कभी ईयर लॉन्ग बैच वगैरह होगा तो उसमें अपन करेंगे, ठीक है, और भी चीजें जमाएंगे हम, घूर्णन गति और स्थानांतरण गति को साथ साथ भी करेंगे, ठीक है। लेकिन अभी तक आपने जो चीजें सीखी हैं वो आपको कंठस्थ होना चाहिए, वो आपको पता होना चाहिए, सारे कॉन्सेप्ट आपको ये पता होना चाहिए, तो इनको अच्छे से सीखना बच्चों, ठीक है। सो आज के लिए इतना ही काफी है, हम आपकी कहानी यही समाप्त करते हैं। Thank you so much बच्चों, अच्छे से पढ़ाई करना, अपना ख्याल रखना, tata bye bye, take care.